Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज के वीडियो के माध्यम से हम home science BA second semester के लिखित मॉडल पेपर के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों प्रकार की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आपकी परीक्षा में चाहे ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे और चाहे लिखित प्रश्न यानी सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे, चाहे अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का समन्वयात्मक रूप से आपका पेपर बनाया जाए, चाहे केवल वस्तुनिष्ठ अर्थात बहुविकल्पीय या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न, इसको एक ही बात बोलते हैं, चाहे वस्तुनिष्ठ बोलो और चाहे इसको ऑब्जेक्टिव बोलो, चाहे बहुविकल्पीय बोलो, सारी बातें एक ही है। तो आपकी चाहे टिक मार्क का जिसको कहते हैं या फिर OMR based question जिसको कहते हैं, यानी 100 आते हैं उनमें से 75 किसी किसी यूनिवर्सिटी में करने होते हैं, किसी किसी में 100 के 100 करने होते हैं। इस प्रकार से आपको दिया जाता है। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ऑलरेडी home science के 2 या 3 model paper already objective type के हमने पर्सनल अवेलेबल करवा दिए हैं। आप लोग नहीं देखा तो आप लोगों ने तो प्लेलिस्ट में वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी, देख लीजिएगा। वैसे home science का एक लिखित मॉडल पेपर भी मैं दे चुका हूँ और एक दूसरा लिखित मॉडल पेपर आज की वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से आप 10 अति लघु उत्तरीय प्रश्न, 8 लघु उत्तरीय प्रश्न और 5 दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। और उनको हमने छांटा है आपको, जो कि आपकी यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आपको कहीं से और जो है एक प्रकार से भटकने की आवश्यकता नहीं है कि इधर उधर आप भटकें तब आपको कोई चीज़ों का अध्ययन मिले। आपको आपके लिए मैं लगातार मेहनत कर रहा हूँ, आपके लिए लगातार मैं आपकी किताबों को, आपकी पुस्तकों में देख रहा हूँ, आपके पिछले पेपर्स को देख रहा हूँ कि कैसे कैसे परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं, उसी हिसाब से किस प्रकार से चेंज होता है, उन सभी चीज़ों को देखने के बाद में ये मॉडल पेपर हम अपने हाथों से खुद लिखते हैं और आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। तो फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके घर में जितने भी फ़ोन हैं सभी से सब्सक्राइब कर दो चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। अपने मतलब जो आपकी मोबाइल हो उसमें नोटिफिकेशन ऑन करिएगा, बाकी अपने घर में मोबाइल जितनी है उनका नोटिफिकेशन आप मत मतलब ऑफ कर दीजिएगा, ऑन मत करिएगा ताकि जो है सब डिस्टर्ब होंगे उसके लिए। तो जिनको पढ़ना है उनके लिए आप सभी लोग बता दीजिए कि shukla study point पर home science की भी क्लास चलती है और विधिवत तरीके से आपको समझाने का प्रयास किया जाता है। मोस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को इसमें समाहित किया गया है। इन प्रश्नों के उत्तर को मैं बताने का प्रयास करूंगा। इससे पहले जिन छात्र छात्राओं ने हमारे प्राचीन इतिहास ले रखा है, प्राचीन इतिहास का मॉडल पेपर आज रात के 9 बजे से आपका ये उपलब्ध होगा। Live क्लास होगी आज रात के 9 बजे से, आप लोग इसको जरूर देखिएगा। इसके अलावा आपको बता दूं ये इसमें भी लिखित मॉडल पेपर चर्चा किया जाएगा। मनोविज्ञान का लिखित मॉडल पेपर आज सुबह 8 बजे क्लास हो चुकी है, आप लोगों ने देखा होगा इसको। इसके अलावा आप मध्यकालीन इतिहास का देख सकते हो, कल रात के 9 बजे से क्लास हुई थी, इसको देख लीजिएगा। वीडियो सारी के सारी अवेलेबल है। अगर आपको जैसे मध्यकालीन इतिहास के जितने वीडियो हैं आपको चाहिए तो हर एक सब्जेक्ट के वीडियोज़ की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, उस प्लेलिस्ट में आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी। कार्यालय हिंदी और कंप्यूटर यानी कि हिंदी साहित्य में BA second BA second semester में, फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर में आप कार्यालय हिंदी और कंप्यूटर के बारे में पढ़ते हैं, इसका लिखित मॉडल पेपर अवेलेबल करवा दिया, देख लीजिएगा। इसके अलावा समाजशास्त्र का महासंग्राम वीडियो अवेलेबल है, इसको देख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो तो कोई छोड़ना मत, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये एक प्रकार से बीए की तैयारी कैसे करना है आपको, इसको लेकर के यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें बहुत ज़्यादा ट्रिक्स बताने का प्रयास, जितना अनुभव है प्रोफेसर्स वगैरह से बात करने के बाद में इस वीडियो को बनाया गया, तो इस वीडियो को अवश्य देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत जानकारी देने का प्रयास और किस प्रकार से आप अपनी यूनिवर्सिटी में टॉप कर सकते हो, अपने कॉलेज में टॉप कर सकते हो, अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हो, चाहे आप सेमेस्टर प्रक्रिया में है चाहे ईयरली में है। सेकंड सेमेस्टर की तैयारी के लिए विधिवत रूप से इसमें जोड़ दिया गया है। इसके अलावा भूगोल का मॉडल पेपर लिखित का ये देखिए अवेलेबल हो चुका है। इसी प्रकार से इसके अलावा राजनीति विज्ञान का यानी राजनीति शास्त्र पॉलिटिकल साइंस का भी अवेलेबल है। इसके अलावा सैन्य विज्ञान का, सभी का अधिकतर जो सब्जेक्ट हैं आपके अवेलेबल हो चुके हैं। और एजुकेशन बचा हुआ है, मैं जल्द ही एजुकेशन पर कार्य कर रहा हूँ, आप लोगों के समक्ष आएगा। अब आइए हम चर्चा कर लेते हैं कि आखिरकार आपका grahvigyan में कैसे कैसे, यानी कि home science में कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे और आपके पेपर का नाम क्या है। तो पेपर के अगर नाम की हम बात करें, पेपर के अगर हम नाम की बात करें तो बीए प्रथम वर्ष सेकंड सेमेस्टर grahvigyan जब आप पढ़ते हो तो इसमें आपको grahvigyan में वस्त्र विज्ञान व परिधान का परिचय एवं परिवार संसाधन प्रबंध, आपको यानी कि वस्त्र विज्ञान और परिधान के परिचय को पढ़ना है। इसके अलावा परिवार संसाधन प्रबंध के बारे में जानना है। अंग्रेजी में introduction to clothing and textiles and family resource management, तो फैमिली रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में, इंट्रोडक्शन टू क्लोथिंग और टेक्सटाइल, तो दोनों के बारे में हमको इन दोनों का सामान्य परिचय देखना है, चाहे वस्त्र विज्ञान का हो और चाहे परिधान का हो, और परिवार संसाधन प्रबंध के बारे में हमको विधिवत जानकारी यहाँ पर चाहिए होती है। तो आइए देखते हैं कि इससे कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं और उनके उत्तर को हमको लिखना आखिरकार कैसे है। चले देखिए, आपके पेपर जब भी आपके हाथ में पेपर होगा तो वहाँ पर नोट लिखा हुआ मिलता है। वहाँ पर आप देखिएगा कि चाहे आप बीएससी home science कर रही हैं या चाहे बीए में home science लिए हैं, सभी के लिए महत्वपूर्ण है ये। तो आप देखिए खंड आ की अगर बात करें हम, तो खंड आ से अति लघु उत्तरीय यानी वेरी शॉर्ट आंसर टाइप आते हैं, जिनकी क्राइटेरिया लिखने के उत्तर की होती है आपकी 500 शब्द यानी कि 50 वर्ड्स में। तो आपको 50 शब्दों में इस प्रश्न को संतुष्ट करना होता है, जो पूछा गया उसके उत्तर को 50 शब्दों में अपने पेन के द्वारा सुंदर सुंदर हाथों से लिख देना है। ओके, और सुंदर सुंदर यानी कि स्वच्छ भाषा का प्रयोग करें ताकि एग्जामिनर के समझ में आए। घसीटा मारकर बिल्कुल भी ना लिखें, ऐसा लिखें जो समझ में आए, और इतना भी स्लो ना लिखें कि राइटिंग बैठाने के चक्कर में जब तक 3 प्रश्न करना तब तक एक ही प्रश्न का उत्तर लिखें, ऐसा भी नहीं करना है। ज़्यादा राइटिंग महत्वपूर्ण नहीं होती, बस स्वच्छ मतलब होता है बीए में खास करके कि आप जो है ऐसा लिखें जो कि एग्जामिनर पढ़ सके, यानी उसके समझ में आ सके। ओके, ये बात मैं कह रहा हूँ। और यहाँ पर आपको सभी प्रश्न करने होते हैं, सभी प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। 10 प्रश्न आपको अति लघु उत्तरीय के दिए हुए हैं यहाँ पर मॉडल पेपर में। आइए एक एक प्रश्नों पर हम चर्चा करते हैं।
पहला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम्स में कि वस्त्र विज्ञान का क्षेत्र क्या है। वस्त्र विज्ञान का क्षेत्र क्या है? तो वस्त्र विज्ञान होता क्या है? वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत आप देखते हैं, वस्त्र विज्ञान जो होता है इसके अंतर्गत आप देखेंगे कि वस्त्रों का निर्माण करने वाले जो प्राकृतिक और कृत्रिम जो रेशे होते हैं, वस्त्र निर्माण की समस्त जो विधियां होती हैं उन सभी विधियों का, वस्त्र की जो पारिष्कृति एवं परिसज्जा का वस्त्रों के हिसाब से रख रखाव कैसे करना है, उसका संग्रह कैसे करना है वस्त्रों का, वस्त्रों की उचित प्रकार से धुलाई कैसे करनी है, उसकी सिलाई, बुनाई, कताई, तमाम प्रकार की चीज़ें, इन सभी का वैज्ञानिक अध्ययन करता है आपका वस्त्र विज्ञान। ओके, और परिधान, तो ये वस्त्र विज्ञान कहलाता है आपका। वस्त्र विज्ञान के क्षेत्र के बारे में आपसे पूछ रहा है, यानी कि इसका स्कोप क्या है। स्कोप आप जो है एक प्रकार से आपसे क्या पूछ रहा है, स्कोप आप क्या पूछ रहा है भाई, स्कोप आप आपसे पूछ रहा है वस्त्र विज्ञान, यानी कि वस्त्र विज्ञान का स्कोप क्या है। ओके, यानी कि आपसे कह रहा है क्लोथिंग जो है, यानी क्लोथिंग के बारे में आपसे पूछ रहा है कि स्कोप ऑफ क्लोथिंग, यानी कि वस्त्र विज्ञान जो होता है इसका विषय क्षेत्र क्या है, यानी वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत हम किन किन बिंदुओं को स्पष्ट करते हैं, यानी कि किन किन मुद्दों पर या किन किन टॉपिक्स पर हम चर्चा करते हैं, ये चीज़ खास करके हमको वस्त्र विज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत देखनी होती है। तो वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत जनरली आप देखिएगा कि रेशों का जो प्रकार होता है, चाहे वो कृत्रिम रेशे हो यानी कि हाथों के मनुष्य ने बनाया हो उसको, चाहे रासायनिक विधि का प्रयोग करके और चाहे किसी अन्य प्राकृतिक विधि से बनाया हो, तो रेशों का एक प्रकार से एक तो आदमी खुद बनाता है रेशों को और एक प्रकृति के द्वारा खुद ही रेशे दिए जाते हैं। तो एक प्राकृतिक रेशे होते हैं और एक कृत्रिम रेशे होते हैं। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे किसी दिन, टाइम मिलेगा तो आपको बता दूंगा कि किस प्रकार से रेशों का वर्गीकरण होता है, रेशों के बारे में, इन सब यानी तंतुओं के बारे में हम चर्चा कर लेंगे ऑलरेडी, और हमने बता भी रखा है। वैसे जो होता है दो प्रकार के तंतु होते हैं, एक होता है प्राकृतिक, समझ लीजिए एक मिनट में, अभी तब सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक होता है प्राकृतिक तंतु और एक होता है आपका कृत्रिम तंतु। जो प्राकृतिक तंतु होता है ये एक तो होता है वनस्पति से बना हुआ तंतु, वो प्राकृतिक होता है। एक जंतुओं से जो रेशे बनते हैं वो प्राकृतिक तंतु होते हैं, और एक ऐसे रेशे होते हैं जो कि खनिजों से बनते हैं। तो ये तीन प्रकार के प्राकृतिक तंतु होते हैं। कृत्रिम तंतुओं की बात की जाए तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो मानव बनाता है और एक रासायनिक विधि के द्वारा बनाया जाता है। ओके, अब मानव द्वारा बनाया गया जो निर्मित तंतु होता है उसको हम रियान कहते हैं। तो रियान किसके द्वारा बनता है? मानव के द्वारा बनाया गया एक प्रकार से मानव द्वारा निर्मित तंतु होता है। रासायनिक विधि से आप देखेंगे जैसे नायलॉन हो गया, नायलॉन रासायनिक विधि से बनता है। इसके अलावा डेकरान हो गया, एक्रीलान हो गया, और लान हो गया, ये सब किससे बनते हैं? सब रासायनिक विधि से बनते हैं, जो कि ये जो है कृत्रिम तंतु के भाग हैं। जबकि यहाँ पर जो वनस्पति वाले हैं और एक जंतु वाले हैं और एक खनिजों से, तो एक वनस्पति से बनते हैं तंतु रेशे, और एक जंतुओं से बनते हैं और एक खनिजों से बनते हैं। तो प्राकृतिक तंतु तीन प्रकार के होते हैं, वनस्पति जन्य मतलब वनस्पति जन्य तंतु, जांतोजन्य तंतु और खनिज जन्य तंतु।
जन्य माने होता है जिससे बनते हैं। ओके, वनस्पति वाले जो तंतु होते हैं दो प्रकार के, एक तो वनस्पतियों के बीज से तंतु बनता है, ठीक है, और एक किससे बनता है, एक वनस्पतियों के बीज से तंतु बनता है और एक बनता है आपका किससे भैया, एक बनता है आपका उसके तने से। तो एक तो बीज से बनता है और एक तने से बनता है। जैसे बीज से अगर जो तंतु बनता है उसी हम इसको हम क्या कहते हैं, जैसे कपास जो होता है ये वनस्पतियों के बीज से बनता है। ओके, और जो तने से बनने वाले तंतु हैं अगर उनकी हम बात करें, तने से जो तंतु बनते हैं उनमें आप देखेंगे जैसे कि आपका जैसे लिनन हो गया, आपने नाम सुना होगा, जूट हो गया, हेम्प हो गया, ये सब किससे बनते हैं, ये सब आपके तने से बनते हैं पेड़ पौधे के। तो एक तो वनस्पति वाले हो गए। अब जो जंतुओं से तंतु बनते हैं उनमें आपने देखा होगा जैसे कि भेड़ वगैरह होते हैं उनसे ऊन मिलता है, तो एक तो ऊन रेशा प्राप्त होता है और एक कौन होता है, रेशम। रेशम आप देखेंगे तो जंतु रेशम का कीड़ा होता है उससे मिलता है। तो रेशम और ऊन ये जंतु से प्राप्त प्राकृतिक तंतु होते हैं। इसके अलावा जो खनिज वाले होते हैं, खनिजों में आप देखें जैसे सोना चांदी, ये भी एक प्रकार से वस्त्र आभूषण का ही कार्य करते हैं, तो ये खनिजों के द्वारा मिलते हैं। तो इस प्रकार से आपने रेशों के बारे में यानी कि तंतुओं के बारे में जान लिया कि आखिरकार ये होते क्या हैं। ओके, तो जो रेशों के प्रकार होते हैं, यानी जो मैंने आपको प्रकार बताया इन सभी का, यानी इनकी विशेषताओं का, जो रेशे मैंने बताए, कपास की विशेषताएं, लिनन की, और इसके अलावा आप तमाम प्रकार की जो है एक प्रकार से जो रेशे होते, तंतु होते हैं, इन तंतुओं का एक प्रकार से उत्पादन कैसे होता है, इनका अध्ययन कैसे किया जाता है, इन सभी का अध्ययन जो है इसके अंतर्गत हम करते हैं। किसका? वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत। दूसरा है वस्त्र निर्माण की जो विधियाँ होती हैं, वस्त्र कई कई प्रकार से बनाए जाते हैं, तो वस्त्र बनाने की जो विविध प्रकार की विधियाँ होती हैं उन सभी का भी अध्ययन हम वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत करते हैं। इसका और इसके अलावा इसके विषय क्षेत्र के अंतर्गत तीसरा पॉइंट ये शामिल होता है, जो वस्त्रों की बनावट होती है, कैसी वस्त्रों की बनावट है, परिसज्जा उसकी कैसी है, तो परिसज्जा और वस्त्रों की बनावट का पूर्ण रूप से अध्ययन जो होता है ये वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत ही होता है। इसके अलावा चौथा पॉइंट इसका है वस्त्रों के चुनाव, यानी वस्त्रों का चुनाव कैसे करना है, ये भी वस्त्र विज्ञान के अंतर्गत। वस्तुओं को हमको संग्रह कैसे करना है, उसको रख रखाव, उसका केयर कैसे करना है वस्त्रों की, ये सब वस्त्र विज्ञान सिखाता है। इसके अलावा जो है इसका पांचवा क्षेत्र होता है विषय क्षेत्र के अंतर्गत वस्त्र विज्ञान में आप देखिएगा कि धुलाई कैसे की जाती है किसी कपड़े की, इन सभी चीज़ों का ज्ञान जो होता है आप जब वस्त्र विज्ञान पढ़ते हैं या पढ़ती हैं तो आपको ये चीज़ें पता चलती है। तो वस्त्र विज्ञान का क्षेत्र आपको क्या है ये तो मालूम हो गया होगा। वस्त्र विज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत हम इन तमाम चीज़ों का अध्ययन करते हैं। एक बार अगर आपको थोड़ा सा लगे कि हमने तेज़ बता दिया तो आप जब भी Live हो क्लास, एक बार अभी आप सुनते जाइए जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, बाद में जब क्लास ओवर हो जाएगी उसके बाद में वीडियो जो होगी आपकी अपलोड हो जाएगी। अपलोडेड फॉर्म में आप इस वीडियो को देखिएगा बाद में, उसके बाद में फिर रोक रोक करके यानी पॉज करके आप आसानी से उसको लिख लीजिएगा जो मैं बातें बोल रहा हूँ या जो मैं बता रहा हूँ। ओके, आगे देखा जाए अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। अगला प्रश्न दूसरा नंबर प्रश्न देखिएगा, कपास का संक्षिप्त परिचय दीजिए। कपास का संक्षिप्त परिचय दीजिए। कपास क्या होता है? तो वस्त्र निर्माण के लिए आप देखेंगे अपनाए जाने वाले जो प्राकृतिक तंतु होते हैं, उन्हीं प्राकृतिक तंतुओं में एक तंतु होता है आपका वनस्पति जन्य तंतु। और वनस्पतियों में जब आप देखेंगे तो वनस्पतियों में आप देखेंगे जो बीज से बनने वाले तंतु हैं उनमें कपास आता है। कपास जो होता है उसके बीज से बनता है पौधों के, वनस्पतियों के। तो आप देखिएगा कि कपास जो होता है एक विश्वव्यापी रेशा होता है। ये अलग अलग आप देखेंगे देशों में, हर देशों में कपास के वस्त्र बनते हैं, कपास के द्वारा जो बने वस्त्र होते हैं। आप देखिएगा अति प्राचीन काल से विश्व के चाहे जो भी देश हों, अलग अलग देशों में वस्त्र निर्माण के लिए कपास के तंतुओं, यानी कपास तंतु माने रेशा, ठीक है, जो उसके धागे होते हैं उसी को रेशा कहते हैं, तंतु कहते हैं। तो एक विश्वव्यापी रेशा है रहा है ये क्या बोलते हैं, आप देखिएगा कि कपास का इस्तेमाल अलग अलग देशों में होता आ रहा है। और कपास से निर्मित जो वस्त्र होते हैं, जो कपास के द्वारा बनाए गए वस्त्र या बने वस्त्र होते हैं, वो सस्ते भी होते हैं और कार्य क्षमता इसकी क्या होती है, अपूर्व होती है, यानी कि ठीक ठाक होती है। टिकाऊ भी होते हैं ये वस्त्र कपास वाले, मजबूती में इसकी बराबरी का कोई दूसरा वस्त्र ही नहीं होता है। और ये सबसे मजबूती और इसके अलावा आप देखेंगे कि सबसे स्वास्थ्यकर भी प्रमाणित होते हैं, किसी प्रकार का मनुष्य के शरीर को नुकसान भी नहीं पहुंचाते जो कपास के जो एक प्रकार से तंतुओं से बने वस्त्र होते हैं। और कपास के तंतुओं पर आप देखिएगा कि कपास के तंतुओं पर फफूंदी व कीड़ों का प्रभाव जो होता है, इसकी स्थिति अगर बात की जाए तो कपास के तंतुओं पर नमी की स्थिति में क्या हो जाता है, फफूंदी शीघ्र ही लग जाती है। और इससे फंगस के कारण से छोटे हरे जो काले या फिर जंग होते हैं उसके रंग के धब्बे जो होते हैं कपड़े पर पड़ जाते हैं, सड़ी मिट्टी सी गंध आने लगती है कपड़ों से, लेकिन कीट से के लार्वा इसे नहीं खा पाते हैं और इससे यह तंतु जो होता है कीट अवरोधक होता है। तो ये कीट जो होते हैं यानी कि जो लार्वा होते हैं, छोटे कीड़े होते हैं, वो इस कपड़े को नहीं खा पाते, तो कीट रूप में अवरोधक होता है, लेकिन फफूंदी इस पर लग जाती है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गई बातें, आगे बढ़ा जाए। देखिए अगला प्रश्न आपके समक्ष है, बुनाई से क्या आशय है। तो ये आप लिखिएगा, जो मैं बातें बता रहा हूँ यही सब लिख दीजिएगा, हो जाएगा आपका। ओके, बुनाई से क्या आशय, बुनाई क्या होती है भाई, बुनाई क्या होती है, जो हमारी बहनें जुड़ी हुई हैं, जो हमारे छात्र छात्राएं जुड़ी हुई हैं, जो हमारे सिस्टर्स या फिर एक प्रकार से जो भी आप फ्रेंड समझो, जो भी आप जुड़ी हुई हैं, तो आप लोगों को यह समझना परम आवश्यक है कि बुनाई क्या होती है। आज अगर आप लोगों ने इन चीज़ों को जान लिया तो आगे चल कर के आपको आसानी होगी कि बुनाई होती क्या है।
बुनाई की बात की जाए तो बुनाई दो या दो से अधिक जो जोड़ी होती है, धागे होते हैं, उनकी स्थिति में पारस्परिक गुथाव द्वारा परिवर्तन लाने की प्रक्रिया जो होती है उसी को हम बुनाई कहते हैं। जैसे कि कोई दो धागा है, तीन धागा है, चार धागा है, उन धागों को एक प्रकार से मिला करके गूंथ करके उस धागे का आकार बदल देना, नहीं उसको दूसरे आकार में परिवर्तित कर देना, इसी प्रक्रिया को बुनाई कहते हैं। जैसे कि मान लेते हैं आपने बचपन में देखा होगा माता जी आपकी ऊन लेती हैं, खरीदती हैं और ऊन का रेशा जो होता है आप देखिएगा उसको सलाई में एक प्रकार से फंदा वंदा लगा करके जिस तरीके से क्या होता है सलाई इसे लगाती रहती है, लगाती रहती है और वो धागे जो होते हैं पतले पतले वो एक प्रकार से स्वेटर का निर्माण करते चले जाते हैं और उसमें डिजाइन वगैरह भी बन जाती है। हमने तो गांव में देखा है कि जो है हमारे जो है एक मामा के यहाँ पर एक जो थी वो मौसी ही थी मेरी, शायद मौसी ने मेरी क्या किया कि एक मेरा नाम ही उसमें लिख दिया था जो है, और मेरे भैया जी का नाम भी उसमें लिख दिया था स्वेटर में ही। और इसी प्रकार से तमाम प्रकार की डिज़ाइन वगैरह जो है महिलाएं गांव की जो होती हैं खास करके यही सब बनाती हैं। तो बुनाई जो होता है उनकी कला टेक्निक होती है, इसमें भी दिमाग लगता है। अच्छा, मैं देखता रहता था कि इससे मतलब ऐसे ऐसे करती चली जाती है मम्मी हमारी बात करती रहती हैं ऐसे ऐसे और ऐसे सिलाई करती रहती हैं और अपने आप स्वेटरवा बनता चला जाता है। लेकिन बाद में समझ में आया कि एक प्रकार से इसमें भी दिमाग लगा करके होता है। लेकिन देखो कंसंट्रेशन कितना है कि अलग बात भी कर रही हैं, स्वेटर मतलब सिलाई से ऐसे ऐसे कर रही हैं और स्वेटर भी बन रहा है और उसमें डिजाइन भी बन रही है। आप सोचो, पहले होता नहीं था कि कई कलर यानी कि ऊन जो होता था 4-5 कलर के ऊन मिला करके तब स्वेटर बुना जाता था। पहले हाथों के बुने स्वेटर जो होते थे ठंडियों में खास करके पहने जाते थे और बड़े आरामदायक भी होते थे वो। तो इस प्रकार से चीज़ें हुआ करती थी। तो बुनाई क्या होती है? बुनाई दो अथवा दो जोड़ी धागों की स्थिति में पारस्परिक गुथाव यानी एक दो दूसरे धागे का प्रयोग करके गुथाव द्वारा परिवर्तन लाने की जो प्रक्रिया होती है उसी प्रक्रिया को हम बुनाई कहते हैं। बुनाई में आप देखिएगा लंबवत और क्षैतिजीय, यानी कि एक प्रकार से एक तो लंबा और एक इस प्रकार से, ये क्षैतिजीय और लंबवत इन दोनों का प्रयोग किया जाता है। और धागों को समानांतर स्थिति में रखा जाता है। समानांतर माने कि एक दूसरे को कभी ये धागे काटे ना, समानांतर स्थिति में होता है ताकि जो है ये धागे एक दूसरे को काटे ना। जैसे कि एक इधर धागा निकलेगा तो एक इधर चलेगा, इस प्रकार से कुछ व्यवस्था की जाती है उसमें बुनाई में। और आप देखिएगा क्षैतिजीय जो धागे होते हैं उनसे वस्त्र बुना जाता है। और आप देखिएगा कि धागों को कहीं ना कहीं पे अनुदैर्ध्य जो धागे होते हैं उनके योग को हम ताना कहते थे और एक क्षैतिजीय जो धागे होते थे उनको हम बाना कहते थे। यानी जो सीधे सीधे ये धागे हैं, आप देखिएगा जो सीधे सीधे ये धागे होते थे इस पर, वो धागे कैसे कहलाते हैं, ये वाले लंबे वाले, इसको हम क्या कहते हैं, इसी धागे को हम क्या कहते हैं भाई, इसी को अनुदैर्ध्य धागा या फिर ताना कहा जाता है इसको। और इसको जो इधर जा रहा है इसको बाना कहते हैं। और गांव वगैरह में आप देखिएगा कहते थे जैसे कि मम्मी हमारी मान लेते हैं या फिर कोई गांव में कोई महिला स्वेटर बुन रही है और उधर से खेत से कोई जो है पहुंचा, मान लेते मेरे पापा जी पहुंचे खेत से कुदाल गन्ना वन्ना गोड़ के मान लेते पहुंचे घर पे। अब पहुंचे तुरंत जो है उन्होंने कहा, तब तक मम्मी बैठ के जो है क्या कर रही हैं, जो है स्वेटर बुन रही हैं। तब तक पापा जी बोलते थे या फिर ऐसे गांव में सभी लोग ऐसे बोलते हैं कि आप अपनी ताना बाना इधर रखो और जो है चलो खाना परसो, तो ऐसे बोलते थे। तो अब उस समय मुझे नहीं पता चल रहा था ताना बाना है क्या, और एक्चुअली में शायद उनको भी ये चीज़ ना पता हो कि बुनाई के प्रकार, या फिर पता होगा उनको, शायद पता ही होगा। और ख़ास करके आप ताना बुना उधर रखो, तो ताना माने क्या होता है, ताना माने जो ये लंबे लंबे रेखाएं होती हैं उस पर, यानी कि इस प्रकार के जो ऊन होते हैं वो ताना कहलाते थे। और ये क्षैतिजीय जो एक प्रकार से इस प्रकार से जो ऊन होते थे इस प्रकार के लाइन वाले धागे वाले, उसको बाना कहा जाता था। तो यही ताना बाना हटाओ अपना, यानी कि स्वेटरवा जो बुन रही है उसको हटा लो, तो ये चीज़ होती थी, इसी को ताना बाना बोलते हैं। समझ में आ गई बातें। तो बुनाई यही होती है। बुनाई की आप देखिएगा, बुनाई की कई क्रियाएं होती हैं। तो आपसे एग्जाम में पूछता है कि बुनाई की कुछ क्रियाएं लिखें या 4 क्रियाएं लिखें, 3 क्रियाएं लिखें, आपसे ऐसे पूछता है। तो बुनाई की क्रियाओं की अगर बात की जाए तो एक तो बुनाई की पहली क्रिया होती है सडिंग, और दूसरी क्रिया होती है क्या, पिकिंग। ओके, तीसरी क्रिया को क्या कहते हैं, बेटनिंग, और चौथी क्रिया को क्या कहते हैं, लपेटना या फिर छोड़ना। ये 4 क्रियाएं होती हैं किसी भी बुनाई की। एक पहली कौन सी, सडिंग, दूसरी पिकिंग, और तीसरी बेटनिंग, और चौथी लपेटना या छोड़ना। ओके, ये बात भी ध्यान रखिएगा। और भी तमाम प्रकार की चीज़ें हैं, जैसे कि बुनाई के भी कई प्रकार हैं। रिबू बुनाई हो गई, फैंसी बुनाई की भी कई प्रकार है, बास्केट बुनाई हो गई, ठीक है। ये तमाम प्रकार की चीज़ें हैं जो कि आपको पढ़नी आवश्यक है। मैंने अगली वीडियो जिससे पहले बनाई है उसमें मैंने बता भी रखी है इन चीज़ों के बारे में। वैसे फैंसी बुनाई कई प्रकार की, एक डाबी बुनाई होती है, एक जैकार्ड बुनाई, एक सुबी वेल बुनाई, एक लीनो बुनाई या फिर जिसको गाज बुनाई कहा जाता है, एक लेपेड बुनाई होती है, एक डबल क्लाथ बुनाई होती है। तो इन सभी के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको शायद बता रखा है, अगर नहीं बताया तो ये सब फैंसी बुनाई के प्रकार हैं। ये बुनाई के बारे में आपको समझ में आ गई कि बुनाई होती क्या है। अब हम समझेंगे। चलें अगला प्रश्न आपके समझ, तो बुनाई आपके समझ में आ गई। अगला प्रश्न आपके समक्ष है नायलॉन या फिर डेकरान। नायलॉन और डेकरान के बारे में थोड़ा बहुत बताएं। तो नायलॉन क्या होता है भाई, या आपसे पूछ सकता है कि नायलॉन के विषय में आप क्या जानती हैं, या डेकरान के विषय में आप क्या जानती हैं, रेयान के विषय में आप क्या जानती हैं, ऐसे प्रश्न पूछता है। तो नायलॉन के विषय में आप क्या जानती हैं जब पूछा जाए, या नायलॉन ऐसे लिख कर छोड़ दिया जाए और पूछा जाए, तो नायलॉन की अगर बात की जाए तो नायलॉन जो है इसका आविष्कार कब हुआ था? इसका आविष्कार सबसे पहले 1928 ईस्वी की बात है। 1928 ईस्वी में न्यूयॉर्क, आप सभी को पता होगा, न्यूयॉर्क पता है, तो उसी न्यूयॉर्क की जो एक प्रकार से डेपोंट कंपनी है उसी के डॉक्टर काराथर्स महोदय ने इसका आविष्कार 1928 में न्यूयॉर्क में ही किया था।
और नायलॉन का तंतु एक बहुलक रेशा होता है और इस रेशे की अगर बात की जाए तो ये चिकना होता है, गोल होता है, अल्प पारदर्शी होता है और दीर्घ आकार का होता है, चौड़ा होता है और एक प्रकार से इसका आकार बड़ा होता है। इसके अलावा इसको वस्त्र बनाते समय इन्हें आवश्यकता अनुसार लंबाई के हिसाब से काट लिया जाता है, उसके बाद में वस्त्र का निर्माण करते हैं, तो ये नायलॉन होता है आपका। बात की जाए डेक्रान की, तो डेक्रान का आविष्कार कब हुआ? डेक्रान जो है इस तंतु का आविष्कार 1946 में हुआ। कब हुआ? 1946। तो ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछता है कि डेक्रान का आविष्कार कब हुआ, तो 1946 में हुआ। आपसे पूछेगा नायलॉन का आविष्कार कब हुआ, तो 1928 में किसने किया, तो डॉक्टर काराथर्स महोदय ने किया। कहाँ पर किया? न्यूयॉर्क में किया। ओके, और एक कहाँ के, मतलब इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछता है एग्जाम में, तो बता दीजिएगा। ओके, आपसे पूछ सकते हैं कि रियान का पिता किसे कहा जाता है, तो काउंट हिलेरे डी कार्डोनेट को कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने पहला रेशा नाइट्रोसेलुलोज बनाया और जिससे उन्हें रियान का पिता कहा जाता है। 1892 ईस्वी की बात है, ठीक है। तो डेक्रान क्या होता है? डेक्रान का खोज या डेक्रान का आविष्कार जो हुआ है, इसके तंतु का जो आविष्कार हुआ है वो 1946 ईस्वी में होता है। और यह तंतु क्या है? पेलिएस्टर से बनता है। और ये आपसे पूछता है कि डेक्रान का तंतु का निर्माण किससे होता है, तो पेलिएस्टर से होता है। और ये जो डेक्रान के तंतु होते हैं ये सीधे होते हैं और चिकने होते हैं और इसमें एक प्रकार से गोल गोल टाइप के होते हैं, यानी कि पर्याप्त गोल होते हैं। और इन्हें एक प्रकार से ताप शून्य में बनाया जाता है कि ताप के एक प्रकार से अनुकूल कार्य करें, तो इस प्रकार से ये होते हैं आपके डेक्रान। तो डेक्रान और रियान और नायलॉन, इन सभी के बारे में आप जान गए। इसी के तरीके से आपका टेरिलीन होता है। टेरिलीन जो होता है एक्रिलिक, मतलब कि एक्रिलिक तंतु होता है और यह संज्ञाशील तंतु होता है। इनसे साटिन जैसे चमकदार जो चिकने वस्त्र होते हैं वो तैयार किए जाते हैं टेरिलीन से। आप देखते हो जो चमकता हुआ वस्त्र ज़्यादा होता है वो किससे बनता है? वो टेरिलीन से बनता है। और इसी प्रकार से आगे हम बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, ऊन और रेशम में कोई दो अंतर बताइए। ऊन और रेशम में कोई दो अंतर बताइए। तो ऊन क्या होता है, रेशम क्या होता है? तो ऊन आपको पता होगा, ऊन तो आपको पता ही होगा सभी को कि ऊन क्या होता है। ऊन के बारे में नहीं जानते क्या? ऊन जो है भेड़ की जो एक प्रकार से जो बाल होते हैं उनसे निकाला जाता है, उसी को ऊन कहते हैं। ऊन भी कई प्रकार के होते हैं, हम चर्चा करेंगे आगे चल करके। रेशम की बात की तो रेशम की तमाम सारी विशेषताएं होती हैं। रेशम और ऊन, इन दोनों में मुख्य रूप से जो अंतर है, पहला अंतर आप लिख लीजिएगा। ऊन जो होता है ये प्रोटीन प्रधान रेशा होता है। कैसा होता है ऊन? ऊन प्रोटीन प्रधान रेशा होता है, लेकिन इसमें यूरिया की मात्रा भी मिलती है। किसमें? ऊन में प्रोटीन की अधिकता होती है, यूरिया की मात्रा भी होती है लेकिन कम होती है। और रेशम जो होता है वो शुद्ध प्रोटीन तंतु होता है। तो ऊन प्रोटीन प्रधान रेशा तो है लेकिन इसमें यूरिया की भी मात्रा मिलती है, जबकि रेशम शुद्ध प्रोटीन तंतु माना जाता है, इसमें यूरिया नहीं होती है।
दूसरा अंतर ये लिख दीजिएगा आप कि ऊन तंतु जो होता है, यानी कि जो ऊन का रेशा होता है, ऊन का जो तंतु होता है, उस पर फफूंदी नहीं लगती है और कीड़ों से नष्ट हो जाते हैं। ये फफूंदी नहीं लगती है और कीड़ों से ऊन के तंतु जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। जबकि रेशम के तंतु जो होते हैं इस पर आप देखेंगे तो फफूंद व कीड़ों का प्रभाव ही नहीं पड़ता है रेशमी वस्त्रों पर। ठीक, ये चीज़ सबसे बड़ी महत्वपूर्ण है रेशमी वस्त्रों की। और रेशमी वस्त्र आप देखिएगा कि रेशमी वस्त्रों को धोने की विधि जो होती है, रेशमी कपड़ों को गुनगुने पानी से धोना चाहिए। पानी को थोड़ा सा गर्म कर लिया जाए और गर्म करने के बाद में फिर उसको धोला जाना चाहिए कपड़े को। इससे क्या होता है कि गुनगुना पानी पहले तैयार करके रखना चाहिए और यदि जल कठोर हो तो उसे मृदु बनाने के लिए लगभग एक मतलब कि आधा चम्मच के आसपास आप देखिएगा कि सुहागा या फिर नौसादर जो होता है उसको पानी में डाल दिया जाता है, फिटकरी टाइप का होता है, उसको पानी में अगर मिला देते हैं तो पानी क्या हो जाता है, मृदु बन जाता है। और रेशमी वस्त्रों को धोने के लिए आप देखिएगा कि साबुन के छोटे छोटे टुकड़े या फिर रिन साबुन जो होता है या सर्फ कोई ले लीजिए जैसे, या फिर व्हील हो गया, इन सभी का प्रयोग करना चाहिए ताकि जो है वस्त्रों पर कोई चीज़ ना दिक्कत हो, इस प्रकार से चीज़ें। अच्छा, जो रेशम का कपड़ा होता है इस पर फफूंदी या कीड़े क्यों नहीं लगते? क्योंकि इस पर इसलिए नहीं लगती है, आप देखिएगा कि आप देखेंगे कि जो रेशमी वस्त्र होते हैं इसमें कीड़े की बात की जाए तो आप देखिएगा कि रेशमी में आप देखिएगा फफूंदी नहीं लगती है, फिर भी आप देखिएगा बहुत दिनों तक आर्द्रतापूर्ण एवं अंधेरे बंद कमरे में बंद रहने पर ये वस्त्र फफूंदी के भी शिकार हो जाते हैं। अगर हम इन वस्त्रों को क्या करें, इन वस्त्रों को हम बहुत दिन तक आर्द्रता यानी जहाँ पर क्या हो, नमी हो, उन अंधेरे और अंधेरा स्थान हो वहीं पर हम रख दें इन कपड़ों को, तो इन पर भी फफूंदी लग जाती है और रेशमी वस्त्रों में कीड़े लगने का भय भी हो जाता है जब वे मिश्रित रेशों से निर्मित होते हैं अथवा ऊन पर दी गई परिसज्जा कीड़ों को आकृष्ट करने लगती है, करने वाली होती है और इन्हीं कारणों से प्रायः रेशमी वस्त्रों को भी कीड़े काट देते हैं। तो इस प्रकार से कीड़े रेशमी वस्त्रों पर भी लगते हैं, लेकिन मुख्य रूप से जब उसमें मिलावट होती है तो लगते हैं। ओके, सबसे बड़ी पहचान इसकी यही है कि रेशमी वस्त्रों पर कीड़े नहीं लगते हैं। ओके, ये क्लियर हो गई। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आप देखिएगा। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, देखिएगा जो है छठवां नंबर प्रश्न है, सिलाई मशीन के भारी चलने के कोई तीन कारण बताइए। सिलाई मशीन के भारी चलने के कोई तीन कारण बताइए। यानी सिलाई मशीन भारी क्यों चलती है, जो है कठिन क्यों चलती है, हार्ड क्यों चलती है कभी कभी। तो पहला कारण ये होता है कि शटल में धूल या फिर मैल जब जम जाती है, तो शटल में अगर धूल या मैल जम जाएगी तो फिर मशीन क्या चलेगी, कठिन चलेगी, भारी चलने लगेगी। इसके अलावा दूसरा कारण होता है कि बहुत दिनों से अगर मशीन में तेल नहीं डाला जाता है मशीन वाला, और तो उससे क्या हो जाता है, या फिर पुर्जों में तेल अगर जम जाता है या फिर उसमें कचरा जम जाता है और तेल बहुत दिन तक नहीं डाला जाता है, तो इससे क्या होता है, मशीन जो अभी तक सलसल चल रही होती है वो मशीन जो एक प्रकार से धीमा चलने लगती है, गाढ़ा गाढ़ा टाइप का चलने लगती है, यानी कि थोड़ा सा भारीपन लगता ही लगता है, उसमें थोड़ा सा बल और ज़्यादा प्रयोग करना पड़ता है आपको मशीन चलाने में। और तीसरा कारण हो सकता है मशीन धीमा चलने का या कठिन चलने का कि शटल या बाबिन जो होता है, बाबिन केस में धागा जो होता है, बाबिन केस में अगर धागा फंस जाए या शटल में धागा फंस जाए तो क्या होता है, मशीन थोड़ा टाइट चलने लगती है। ओके, अगर आपसे पूछे कि सुई मशीन की बार बार क्यों टूटती है, मशीन की सुई बार बार टूटने का कोई कारण बताओ, तो मशीन इसलिए टूटती है, पहला कारण इसका ये है कि सुई कपड़े के उपयुक्त अगर नहीं होती है, अगर कपड़ा जिस प्रकार से उसी हिसाब से आपने सुई नहीं बदली है या सुई उस कपड़े के हिसाब से नहीं लगाई तो फिर क्या होता है, तो जो है सुई टूट जाती है। दूसरा ये है कि सुई क्लैंप में पूरी तरह घुमा करके कसी नहीं जाएगी अगर, तो क्लैंप अगर ना कसा गया हो या फिर सुई क्लैंप में पूरी तरह घुसा करके एकदम से ना कसी गई हो तो क्या होता है, सुई टूट जाती है। इसके अलावा तीसरी बात है, अगर सुई टेढ़ी होती है, अगर सुई थोड़ी सी भी टेढ़ी हुई तो सुई खटाक से टूट जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है सिलाई मशीन की। इसके अलावा चौथा कारण सुई टूटने का ये होता है, बाबिन केस का रिंग गलत लगा दिया जाता है। अगर किसी व्यक्ति के द्वारा बाबिन केस का जो रिंग होता है वो अगर गलत लगा दिया जाएगा तो भी सुई के बार बार टूटने का खतरा हमेशा बना रहता है। ओके, ये क्लियर हो गई बातें। अच्छा, बाबिन के जो धागे होते हैं उनके टूटने के क्या क्या कारण होते हैं, क्यों धागे टूट जाते हैं अधिकतर बाबिन के, तो इसलिए टूट जाते हैं क्योंकि पहला कारण ये है कि यदि बाबिन में धागा ठीक से ना लपेटा जाए तो धागा बिल्कुल टूटेगा। दूसरी बात है कि यदि बाबिन का पेंच जो है अधिक कसा हुआ होगा तो भी टूट जाएगा। तीसरा कारण इसका ये है कि यदि ऊपर व नीचे के जो धागे होते हैं उनके तनाव में अधिक अंतर होता है, तनाव में ज़्यादा अंतर होता है तो भी वो टूट जाएंगे धागे। चौथा कारण इसका ये है कि यदि शटल या फिर जो बाबिन होता है, बाबिन केस होता है, ठीक से ना लगा होगा तो भी ये क्या हो जाएगा, तो भी ये टूट जाएगा धागा जो होता है। तो इस प्रकार से इसके कई चीज़ों का कारण मैंने बता दिया। अगर आपसे पूछे कपड़े जो कभी कभी मशीन पर होता है, मशीन चलाते चलाते क्या होता है कि कपड़े रुक रुक कर चलने लगते हैं, यानी कपड़े फंस जाया करते हैं, यानी कपड़े रुक रुक कर जो आगे खिसकते हैं। आप देखिएगा दर्जी वगैरह तो एकदम से खड़ खड़ कर सीधे चले जाते हैं। कभी कभी क्या होता है कि जब आप घर में सी रही होती हैं या दर्जी भी सी रहा होता है कभी कभी, तो ऐसा होता है कि कपड़े थोड़ा सा रुक रुक करके चलते हैं। या भी आप नए नए आप सी रहे हो तो इससे क्या होता है, क्यों ऐसा होता है, तो पहला कारण ये है कि यदि धागों पर अधिक तनाव पड़ता है तो रुक रुक करके चलता है, जो कपड़ा रुक जाता है। और दूसरा कारण है कि यदि प्रेशर फुट का पेंच जो है अधिक ढीला होता है, प्रेशर जो फुट होता है उसका अगर पेंच ढीला होगा, ज़्यादा ढीला होगा तो कपड़े रुक रुक कर आगे खिसकेंगे। इसके अलावा तीसरा कारण इसका होता है कि स्विच रेगुलेटर से जो स्विच होती है उन स्विचों का नियंत्रण ठीक ना किया जाए गया हो तो भी कपड़े जो है आगे कठिनाई से खिसकते हैं। तो इस प्रकार से तमाम सब प्रकार की चीज़ें थी जो कि मैंने आपको बता दी। ओके, क्लियर हो गई बातें, आगे बढ़ते हैं। तो सिलाई मशीन से तमाम सारे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं, तो मैंने सोचा आपको सारे प्रश्नों के बारे में बता दें ताकि आपके एग्जाम में कोई भी प्रश्न ना छूटे। अगला प्रश्न, गृह प्रबंध की प्रक्रिया के मुख्य चरण या फिर सोपान बताइए। गृह प्रबंध जो होता है, गृह प्रबंध की प्रक्रिया के मुख्य चरण या सोपान बताइए। तो गृह प्रबंध की बात की जाए, गृह प्रबंध की परिभाषा को देते हुए निकेल एवं डार्सी कहते हैं, निकेल और डार्सी कहते हैं कि गृह प्रबंध उद्देश्य निर्देशित व्यवस्थापन की क्या होती है, एक प्रक्रिया होती है। निर्माण की बात की जाए तो निर्माण, प्रगति एवं परस्पर आश्रित व्यवस्थापन की क्रियाओं की श्रृंखला होती है, जिसमें से प्रत्येक में निर्णय लेने की आवश्यकता भी इंक्लूड होती है, यानी सम्मिलित होती है। तो इसको हम गृह प्रबंध कहते हैं। गृह प्रबंध की प्रक्रिया जो होती है या व्यवस्था एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है या निरंतर चलने वाली विकासशील प्रक्रिया होती है, जिसमें क्या होता है, परिवार के सभी सदस्यों को उनकी योग्यता या निपुणता के अनुसार योजनाबद्ध कार्य सौंपा जाता है और योजना तथा उसके क्रियान्वयन का मूल्यांकन भी किया जाता है कि आखिरकार आपने कितना कार्य किया, या प्रक्रिया क्रियाओं की ऐसी श्रृंखला होती है जो उद्देश्य की ओर अग्रसरित होती रहती है। तो इस प्रकार से गृह प्रबंध एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिस प्रक्रिया में प्रत्येक व्यक्ति को उसकी उपयोगिता के हिसाब से या फिर उसकी टैलेंटता के हिसाब से, यानी कि क्या उसके अंदर टैलेंट है, क्या रुचि उसकी, उसके हिसाब से उसको कार्य सौंपा जाता है। वो कार्य, उस कार्य को उस व्यक्ति ने कैसा किया, बाद में उसका मूल्यांकन किया जाता है। तो इस प्रकार से ये होता है गृह प्रबंध। गृह प्रबंध मुख्य रूप से इसके चार चरण होते हैं। गृह प्रबंध के चार चरण होते हैं। पहला चरण होता है आयोजन या नियोजन, यानी किसी भी चीज़ का आयोजन करने से कि आपको खाना बनाना है तो खाने बनाने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आयोजन यानी नियोजन करना पड़ेगा। खाने बनाने की जितनी भी वस्तुएं हैं उन सभी को लाना पड़ेगा, यानी आयोजन करना पड़ेगा उन सभी का। तो किसी भी चीज़ का अगर आपको सबसे पहले गृह प्रबंध करना है, खाना मान लेते बनवाना है, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आयोजन करना पड़ेगा, यानी नियोजन। नियोजन आयोजन एक ही बात होती है, ठीक है। आयोजन करना पड़ेगा। आपने जो है जितनी खाने बनाने की वस्तुएं हैं, जैसे तेल हो गया, हल्दी मिर्चा हो गया, नमक हो गया, अपना जीरा हो गया, मेथी हो गया, ज्वाइन हो गया, इसी प्रकार से और भी तमाम प्रकार की चीज़ें, रिफाइंड हो गया, आटा हो गया, चावल हो गया, दाल हो गया, इन सभी जो है चीज़ों को इकट्ठा करना पड़ेगा। इसके अलावा आप देखेंगे कि जब आयोजन हो जाता है, आयोजन के बाद में क्या होता है, दूसरा जो पॉइंट होता है इसका, दूसरा पॉइंट होता है आपका क्या होता है, दूसरा इसका प्रमुख चरण क्या होता है, पहला चरण तो आयोजन होता है, दूसरा चरण संगठन, यानी जब आप घर में जैसे कि कोई रोटी बेल रही है, कोई महिला घर की, कोई उसको सेंक रही है, कोई इधर जो है परोस रही है, बैठे हैं लोग खाने, और इस प्रकार से क्या होता है कि जब आपस में सब मिल करके संगठित रूप से होकर के किसी कार्य को, किसी आयोजन जो आपने आयोजन किया है उस आयोजन के द्वारा जो आपने कार्य को लक्ष्य साधा किया, इस आयोजन के माध्यम से हम ये कार्य करेंगे, तो उस उस कार्य को करने के लिए आपको संगठन की आवश्यकता होती है। तो किसी भी प्रबंध में आप देखिएगा, चाहे गृह प्रबंध हो या किसी भी प्रकार के प्रबंध आत्मक व्यवस्था में आप देखिएगा तो उसमें संगठन होता है। संगठन यानी आप अपने लोगों का समूह हो कि एक एक लोग कुछ ना कुछ कार्य करते रहे, तो ये संगठन होता है। दूसरा, तीसरा चरण या सोपान होता है गृह प्रबंध का क्या? नियंत्रण, यानी कि प्रत्येक जो संगठन होता है, संगठन का कोई भी मुखिया होना चाहिए ताकि वो सभी पर नियंत्रण रख सके कि कौन कार्य कर रहा है, कौन कार्य नहीं कर रहा है। इन सभी बातों का ध्यान रखने के लिए एक नियंत्रणकर्ता होना चाहिए ताकि वो इन सभी चीज़ों को कंट्रोल कर सके, हर एक मुद्दे को। तो एक नियंत्रण होना चाहिए उन सभी में, आपस में नियंत्रण हो, विचारों में नियंत्रण हो, कार्यशैली में नियंत्रण हो, हर एक मामलों में नियंत्रण होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। और इसके अलावा जो चौथा आपका सोपान या फिर चरण होता है उसका मतलब होता है मूल्यांकन, यानी अब आपने नियंत्रण होकर के किस तरीके से आपने कंट्रोल में रह करके अपने संगठन का सहयोग किया और किस प्रकार से जो आयोजन का हमने लक्ष्य साधा था यानी कार्य किया रखा था उस कार्य को किस प्रकार से आपने पूरा किया, इन समस्त चीज़ों का मूल्यांकन होता है। तो ये गृह प्रबंध होता है। तो गृह प्रबंध मुख्य रूप से आयोजन यानी नियोजन और संगठन, नियंत्रण और मूल्यांकन का एक प्रकार से मिला जुला रूप होता है। और ये सब आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे के पहलू होते हैं जो कि परस्पर आपस में संबंधित हैं। अगला पॉइंट देखिएगा, पारिवारिक बजट से आप क्या समझती हैं? पारिवारिक बजट से आप क्या समझती हैं बताइए। पारिवारिक बजट से आप क्या समझती हैं, फटाफट से बताने का प्रयास करिएगा। पारिवारिक बजट क्या है? पारिवारिक बजट की अगर बात की जाए तो पारिवारिक बजट एक प्रकार का क्या होता है, व्यवस्थित प्रलेख होता है या व्यवस्थित क्या होता है, प्रपत्र होता है। जिस प्रपत्र में या जिस एक प्रकार से प्रलेख में क्या होता है, संबंधित परिवार की जो निश्चित अवधि होती है, एक मतलब कि एक प्रकार से निश्चित समय में निश्चित अवधि में जो होने वाले आय व्यय होता है उस आय व्यय का विवरण जो होता है उसी को दिखाया जाता है। जैसे कि आप देखिएगा जो बजट होता है, बजट पूरे देश का एक साल का क्या होता है, पूरा का पूरा ब्यौरा होता है, किसका किसका, आय और व्यय का, यानी कितनी आय हुई है और कितना व्यय हुआ है, कितना बचा है, इन सभी का ब्यौरा एक साल का क्या होता है, बजट होता है। बजट में होता है कि इस प्रकार से हमको खर्च करना है। जैसे टोटल इनकम मान लेते हैं कितनी हुई है, उसी के हिसाब से बजट पेश किया जाता है और बजट में कार्य निर्धारित किया जाता है कि हाँ इतना करोड़ रुपया इस सेक्टर को, इतना करोड़ रुपया इस सेक्टर को, इतना इस सेक्टर को, इस प्रकार से बजट के द्वारा निर्धारित होता है। तो सेम यही फंडा होता है परिवार में। परिवार में जैसे मान लेते हैं कि 20,000 रुपये की सैलरी है किसी बंदे की, 20,000 रुपया वो पाए रहा है, 20,000 रुपया उसको मिल रहा है, उसमें से मान लेते हैं जैसे एक साल मतलब कि एक महीने में मान लेते हैं एक महीने में हमको क्या करना है, 20,000 रुपये खर्च करना है, या इसमें से 20,000 रुपये में आप देखिएगा खर्च करना है एक महीने में, तो एक महीने में 20,000 मिला तो सबसे पहले इसकी 10,000 रुपये हम क्या करेंगे, बचत कर लेंगे। 10,000 रुपये मैंने इसको क्या कर दिया, FD कर दिया, ये बचत हो गया। अब गृह प्रबंध में ही पारिवारिक बजट का निर्धारण करना ही होता है। अब देखिएगा बचा कितना आपके पास, 10,000, 10,000 में 5,000 का आप राशन ले आएंगे, बचा 5,000, 5,000 जो बचेगा इसमें से आपको करना क्या है, इसमें से आपको 2,000 रुपये का एक प्रकार से आप देखिएगा जो बच्चों के एक प्रकार से कापी किताब पेंसिल और जूता चप्पल जो कुछ भी लाना ला दिया, बचा आपका 3000। इस 3000 में आप देखिएगा जो है आप देखिएगा 3000 में अपने लिए कुछ कपड़ा वगैरह ले लिया, या फिर कभी ठंडा वगैरह पार्टी, बच्चे का बर्थडे ठंडा, तो इस प्रकार से ये 10,000 रुपये हम बजट फिक्स कर लेते हैं कि हमको एक महीने के अंतर्गत किन किन चीज़ों में खर्च करना है। तो परिवार में एक व्यक्ति की जो सैलरी होती है, आय होती है और कितना व्यय होता है, उन सभी का लेखा जोखा कि 20,000 आएगा तो हमको करना क्या है, कैसे कैसे क्या करना, 10,000 जमा करना है या इसका पायल बनवाना है या बिछुआ बनवानी है, झुमका बनवाना है, क्या बनवाना है, एक प्रकार से अंगोछा खरीदना है, या इसी प्रकार से जो भी चीज़ करनी है। खेती के लिए हमको खेत जुतवाना है, यानी कि खाद लानी, यूरिया लानी है, डाई अमोनियम सल्फेट लाना है, क्या खरीदना है, इन सभी बातों का आप देखिएगा, इन सभी बातों का निर्णय जो होता है, इन सभी बातों का एक प्रकार से लेखा जोखा ही क्या कहलाता है, इसी को बजट कहते हैं कि हमको 20,000 रुपये में एक महीना किस प्रकार से चलाना है। पारिवारिक बजट में खास करके आप देखिएगा, जैसे महिला को गांव वगैरह में होता है कि गरीबी होती है तो जो है जो पुरुष लोग होते हैं वो 1 लीटर तेल ला करके दे देते हैं, कहते हैं अब एक हफ्ता ही चलक चाहिए तेल, अगर एक हफ्ता तेल ना चला तो फिर अपन खैर न जानियो। ऐसे होता है गांव वगैरह में कभी कभी, कभी कभी क्या मैंने खुद भी देखा है। तो जैसे क्या होता है कि अभी 1 लीटर तेल आ गया, एक हफ्ता, कहीं कहीं पर तो 15 दिन, कहीं कहीं पर एक प्रकार से एक एक महीने चलता है। तो अब एक प्रकार से अब उस गृहिणी को, जिस गृहिणी को आया, उसके पति ने कहा कि एक हफ्ता तेल चलना चाहिए, क्योंकि ये मेरे पास पैसे हैं नहीं और तेल नहीं आ पाएगा। अब उस महिला को उसी में सुबह का एक प्रकार से आप देखिएगा उसी तेल से सब्जी का एक प्रकार से तड़का देना है और उसी तेल से दाल को भी छौंकना है, इसी प्रकार से तमाम प्रकार की चीज़ों को करना है। लेकिन वह उसी हिसाब से फिक्स कर लेती है कि अगर हम इतना तेलवा डालेंगे इसमें तो उसी के हिसाब से 10 दिन तक ये मेरा चल जाएगा या 7 दिन तक चलेगा, और वो 2 दिन फदले के लिए बना लेती ताकि जो है पतिदेव उसके खुश हो, डांट वांट ना पड़े उसको। इस हिसाब से जो एक गृहिणी होती है वो एक कुशल क्या होती है, बजट निर्माता होती है। तो एक गृहिणी एक बजट निर्माता भी होती है, एक गृह प्रबंध व्यवस्था जानने वाली होती है। अगर जिस लड़की ने, जिस महिला ने गृह प्रबंध की व्यवस्था पढ़ा है, grahvigyan अच्छे से पढ़ा है, वो अच्छे तरीके से सारी चीज़ों का निर्माण कर सकती है और अपने परिवार को सुखमय बना सकती है, शांतिपूर्ण तरीके से जीवन यापन कर सकते हैं लोग, खुशी खुशी से, हंसी खुशी से जीवन उसका निपट जाएगा। लेकिन अगर वो एक प्रकार से grahvigyan नहीं पढ़ती तो आज देखिएगा कि बहुत सारी लड़कियां grahvigyan नहीं पढ़ती हैं, जाकर के तुरंत घर में पहुंचते ही बांट करवा देती हैं, भग जाती हैं अपने पति को लेकर के। उनके माता पिता बेचारे गांव में पड़े रह जाते हैं और वो एक प्रकार से क्या करते हैं, गांव में पड़े पड़े दूसरे के आश्रित रहते हैं, उनको खाना पानी तक नहीं मिल पाता है। अब जब तक आप लोग जो है, आप लोगों के हाथ पैर नहीं चल रहे थे तब तक आपके माता पिता ने आपका साथ दिया, और आज आपके माता पिता जब वृद्धातुर हो चुके हैं तब आप उनको छोड़ करके लंदन भाग रहे हो, विदेश जा रहे हो, प्रदेश बड़े बड़े जा रहे हो, सिटी में रह रहे हो और उनको गांव में छोड़ करके चले आए। ऐसा नहीं, आप भी अगर शहर जा रहे हो तो उनको भी शहर ले जाओ, वहीं पर घुमाओ टहलाओ, फिर एक प्रकार से घर पे लाओ, या फिर अपने घर ही रहो, का दिक्कत है, या फिर दूसरे भाई हैं तो आप चले जाओ। बाकी आपका भी कर्तव्य बनता है कि आपका अगर उन्होंने सेवा की तो आप भी उनका सेवा करें। ओके, तो खास करके जो भी अब जितनी भी लड़कियां इस वीडियो को देख रही हैं, ये ध्यान से अपने जो है गृह प्रबंध के बारे में अभी से पढ़ लीजिएगा, ताकि आपको आगे चल करके कोई दिक्कत ना हो इन सभी मामलों में। और गृह प्रबंध महत्वपूर्ण चीज़ ही नहीं, बहुत एक प्रकार से वैल्यूएबल चीज़ है। ये एक प्रकार से एक आप सोचिए कि वित्त मंत्री का काम आप हो रहा है कि इतने पैसे में इतना अगर मैनेजमेंट करना होता है। इसीलिए आप देखिएगा कि जो है एक प्रकार से मैनेजर वगैरह अधिकतर जो है पोस्ट की बनाई जाती हैं, या आप देखिएगा कि जो है रिसेप्शनिस्ट वगैरह या काउंटिंग वगैरह करने के लिए एक लेडीज़ ही बैठाई जाती है, क्योंकि वो क्या करती है, वो अच्छे तरीके से वो गृह प्रबंध, चूँकि grahvigyan पढ़े हुए होती है, उसको डाटा संकलन करने में दिक्कत नहीं होती है, वो अच्छे तरीके से हर चीज़ों को एडजस्टमेंट यानी कि उचित साधनों में जितने साधन हैं, यानी उपलब्ध साधनों में जितने साधन उपलब्ध हैं उसी में एक निश्चित समय तक चला लेना, यानी कि कम से कम साधनों का प्रयोग करके ज़्यादा से ज़्यादा आवश्यकताओं की, मनुष्य की जो आवश्यकताएं हैं उसकी पूर्ति कर लेना ही गृह प्रबंध कहलाता है। एक परिभाषा यहाँ भी गृह प्रबंध की है। ओके, समझ में आ गई बातें? तो पारिवारिक बजट आपके समझ में आ गया क्या होता है, क्लियर हो गई बातें। तो अब तो आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। बजट बनाने के कई सारे उद्देश्य होते हैं, जैसे कि बजट बनाने का प्रमुख उद्देश्य होता है कि गृह व्यवस्था को सही तरीके से सुचारू रूप से चलाया जा सके। ओके, ये सब चीज़ें होती है। और पारिवारिक बजट के जो एक प्रकार से बात की है तो सर्वोत्तम पारिवारिक बजट माना जाता है बजट के बजट। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, 9वां नंबर प्रश्न है, थकान क्या है? थकान क्या है? तो थकान जो होता है पूर्व में जो किए गए आपके कार्य हैं, आपने पहले कुछ कार्य किया है, उसी कार्य के कारण से आपको शारीरिक अवस्था जो होती है वो अस्वस्थ हो जाती है, अव्यवस्था हो जाती है उसमें, और आपकी जो शारीरिक अवस्था होती है वह अस्त व्यस्त हो जाती है, और जिससे क्या होता है कि वर्तमान कार्य करने की क्षमता जो होती है, आपके शरीर की योग्यता जो होती है वो कम होने लगती है। यानी आपने कुछ मान लेते हैं कि अभी मैंने पढ़ाया, अब एक क्लास ये हो जाए, अभी रात के 9 बजे से आपकी प्राचीन इतिहास की क्लास लगी हुई है, अब उसमें क्या होगा कि थोड़ी सी एक प्रकार से आप देखिएगा कि अभी अगर मैं पढ़ा करके जाऊंगा तो फिर वहाँ पर थोड़ा सा स्लो हो जाएगा बातें। तो इससे क्या होता है, एक प्रकार से क्या होता है कि ये मुझे थकान लग गई, ठीक है, चाहे वो मानसिक थकान हो चाहे शारीरिक थकान हो। अच्छा, थकान भी कितनी प्रकार की होती है? दो ही प्रकार की। आपसे पूछेगा एग्जाम में कि थकान के प्रकार बताइए, थकान कितने प्रकार की होती है? तो थकान दो ही प्रकार की, एक तो होती है शारीरिक थकान और एक होती है अशारीरिक यानी कि मानसिक थकान। ओके, यानी मनोवैज्ञानिक थकान। तो ये थकान दो प्रकार की होती है। ओके, क्लियर हो गया। तो पूर्व में किए गए कार्य के कारण थकान की शारीरिक अवस्था वह अवस्था होती है जिससे, यानी थकान की अवस्था वह अवस्था होती है जिससे वर्तमान कार्य करने मतलब कि कार्य को करने की हमारी योग्यता जो होती है वो क्षीण हो जाती है, कम हो जाती है और हम उस कार्य को करने के लिए एक प्रकार से अपने आप को क्षमताशील नहीं समझ पाते हैं कि हम ये कार्य नहीं कर पाते हैं। इस प्रकार से हमारे मन में फीलिंग्स आती है, तो ये थकान होता है। और अगला प्रश्न आपके समक्ष है 10वां नंबर, समय व्यवस्थापन क्या है? समय व्यवस्थापन क्या है? समय व्यवस्थापन का आशय होता है कि किसी समय का इस प्रकार से उपयोग किया जाए जिससे व्यक्तिगत एवं पारिवारिक लक्ष्यों को अधिक से अधिक प्राप्त किया सके। यानी कि समय, यानी कम समय में या उचित समय में आप देखिएगा मनुष्य के जीवन की अधिक से अधिक इच्छाओं की पूर्ति और अधिक से अधिक आवश्यकताओं की पूर्ति कर ली जाए, वो क्या होता है? व्यक्तिगत और पारिवारिक जो लक्ष्य हैं उन लक्ष्यों को पूर्ण कर लिया जाए कम समय में, तो वही समय का व्यवस्थापन होता है। समय को अच्छे तरीके से व्यवस्थित कर लेना, ठीक है, कितने बजे से ये करना है, इतने समय में ये करना है, इस प्रकार से व्यवस्थित कर लेना, इसी को समय कहा जाता है। समय व्यवस्थापन के कई सारे यंत्र होते हैं, जैसे कि अत्यधिक भार हो गया, कार्य का वक्र हो गया यानी कि वर्क कर्व हो गया, या विश्राम का समय हो गया, कार्य सरलीकरण हो गया। इन सभी के कारण से जो है समय व्यवस्थापन करना पड़ता है। कार्य सरलीकरण क्या होता है? किसी भी कार्य को करने की सबसे आसान तरीका, सबसे सरल तरीका, सबसे जल्दी करने का तरीका जो होता है, इसी को कार्य सरलीकरण कहते हैं। एक होता है औपचारिक तकनीक कार्य सरलीकरण की, एक होती है अनौपचारिक तकनीक। ओके, तो इस प्रकार से कार्य करने का मतलब कार्य कैसे सरल किया जाए, इसी क्रिया को कार्य सरलीकरण कहते हैं। ठीक है, तो ये तमाम सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। अब देखिए 10 अति लघु उत्तरीय प्रश्न के उत्तर हो गए। अब हम लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर की ओर बढ़ते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न जो होंगे आपके 5 दिए होंगे एग्जाम्स में, आपको खंडबा में मिलेंगे। 200 शब्दों में इन प्रश्नों के उत्तर को आपको लिखना होता है। 5 प्रश्न केवल करने हैं आपको, 8 प्रश्न दिखाई देते हैं वहाँ पर, लेकिन करना कितना है, करना केवल 5 ही प्रश्न है। ओके, देखिए दूसरा नंबर प्रश्न दिया हुआ है और यानी लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि वस्त्रों का मानव जीवन में क्या महत्व है। वस्त्रों का मानव जीवन में क्या महत्व है, ये प्रश्न बड़ा ही अच्छा है, यानी कि आपसे पूछ सकता है कि वस्त्रों से व्यक्तित्व बनता है और इस कथन की व्याख्या कीजिए या इस कथन की समीक्षा कीजिए, ये भी प्रश्न यही इसी का उत्तर होगा। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो वस्त्रों का मानव जीवन में क्या महत्व है, तो पहला महत्व यह है कि आज जब आप वस्त्र पहनते हो तो क्या होता है, वस्त्र क्यों पहनते हैं लोग, सबसे पहले बताओ वस्त्र क्यों पहनते हैं, ये बात तो सभी को पता होगी ना। वस्त्र इसीलिए पहनता है ताकि जो है हमारा शरीर क्या हो, ढका रहे। यानी तो आप लिखेंगे कि शरीर के अंगों को आवरण प्रदान करने के लिए हम वस्त्र का धारण करते हैं, और वस्त्र का महत्व इसलिए है क्योंकि हम शरीर के अंगों को धारण मतलब कि छुपाने के लिए शरीर के अंगों को एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे उसके परत के रूप में, ढक्कन के रूप में हम वस्त्रों का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो इसका उपयोग या इसका महत्व जीवन में इसलिए है, पहला महत्व शरीर के अंगों को आवरण प्रदान करने हेतु इसका महत्व है, पहला महत्व। यानी आप देखिएगा जो है एक प्रकार से ढकने के रूप में कार्य करता है। दूसरा, वस्त्रों का मानव जीवन में उपयोग क्या है? दूसरा उपयोग है कि शरीर को गर्म रखते हैं वस्त्र। वस्त्र जो होते हैं आप देखिएगा, खास करके ठंडी के महीनों में आप देखिएगा, ठंडी के महीनों में वस्त्र जो होते हैं वो थोड़ा सा मोटे पहने जाते हैं, जिससे आपको ठंडी कम लगती है। आप गर्मी के महीनों में देखिएगा, जो है गर्मी के महीनों में हम हमारी शरीर से, मतलब हमारे शरीर को एक प्रकार से जो पराबैंगनी किरणें हैं, जो धूप है इतनी तगड़ी, उससे हमारी रक्षा कौन करता है? वस्त्र ही करते हैं ना, वस्त्र करते हैं। तो इसीलिए आप देखिएगा गर्मियों में जो है या ठंडियों की बात की जाए तो वस्त्र दोनों दृष्टि से हमारे मानव जीवन के लिए उपयोगी है। तीसरा इसका मानव जीवन में ये इसलिए महत्व है क्योंकि सौंदर्य वृद्धि होती है। आजकल की बात की जाए तो लोग वस्त्र पहन करके आप देखिएगा कपड़े से लोगों की पहचान होने लगी। आप बहुत अच्छा कपड़ा पहन के जाओ, आपको कुछ ना पता हो, आप मुफ्ती का पैंट पहन लो, शर्ट पहन लो और एक प्रकार से एक बड़ी सी बढ़िया गाड़ी ले लो और चश्मा लगा लो, हेडफोन टांग लो गले में और घूमो, तो आप देखिएगा कि आपको लोग बहुत अच्छा समझेंगे कि हाँ ये बहुत धनी होगा लड़का। उसके पास है कुछ नहीं, मान लेते हैं कि केवल कपड़ा अच्छा उसने पहना, किस तरीके से खेत उत बेच करके पहन लिया है। लेकिन आप अभी वस्त्र अगर ढीला ढाला फटा पुराना वस्त्र पहन लीजिएगा तो आपको चाहे आप करोड़पति हो लेकिन आपको लोग गरीब ही समझेंगे, क्योंकि वस्त्र जो होता है आपका व्यक्तित्व निर्धारित करता है। कहीं ना कहीं पे वस्त्रों से आपका व्यक्तित्व भी निर्धारित होता है। ये कहने की बात है कि वस्त्रों से पहचान नहीं होती है, चरित्र से पहचान होती है, लेकिन सबसे पहली निगाह आपके वस्त्रों पर, आपके चेहरे पर ही जाती है। इम्प्रेशन जो जमता है वो जो है वस्त्रों से जमता है। इसीलिए खास करके इंटरव्यूज़ वगैरह में जब आप जाते हैं, साक्षात्कार प्रक्रिया में जब आप जाते हैं कहीं पर किसी के सामने, टाई बेल्ट जूता एक प्रकार से क्रीजदार पैंट होना चाहिए, टाई कैसे लगानी है, बटन कैसे बंद करनी है, और ये भी तमाम प्रकार की विधि, किस पैंट पे कौन सा शर्ट अच्छा लगता है, उस पे कौन सा जूता पहनना चाहिए, किस प्रकार जूते का फीता बंधा होना चाहिए, और टाई अगर आपने लगाई है तो टाई कहाँ तक लगनी चाहिए, किस प्रकार से होनी चाहिए, कॉलर आपकी किस तरीके से अगर आप रखेंगे तो बेटर लगेगा, किस कलर पर, यानी आप अगर एक हल्का पहने हो तो आपको एक डार्क पहनना चाहिए। ये तमाम प्रकार की जो है, और कि कौन सा कलर आपके ऊपर अच्छा लगता है, ये सब एक प्रकार से आप देखिएगा grahvigyan में पढ़ना और पढ़ाया जाता है। ओके, ये क्लियर हो गया। तो सौंदर्य वृद्धि के लिए आप देखिएगा कि जो है वस्त्रों का आज प्रयोग होने लगा है। आज लोग आवरण के लिए नहीं, आप देखिएगा कि जो है बड़ी बड़ी जो फिल्में होती हैं, आप देखिएगा मूवीज़ वगैरह में छोटे छोटे कपड़े, और आजकल मूवीज़ में ही क्या देखिएगा, आप किसी बड़े शहरों में चले जाइए तो वहाँ पर आप देखिएगा बिना वस्त्रों के, या फिर आप देखिए छोटे छोटे वस्त्र पहन करके लोग घूम रहे हैं। और ख़ास करके ये जो एक प्रकार से प्रक्रिया है, ये आवरण वाले मुद्दे को हटा रही है।
ठीक है, यानी सौंदर्य वृद्धि में अब वस्त्रों का एक प्रकार से कम वस्त्रों का प्रयोग प्रचलन में है इस समय, और ये पाश्चात्यकरण है, यानी जो यूरोप की कंट्रीज़ हैं जैसे इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, इसके अलावा जर्मनी हो गया, तो इन सभी देशों का हम क्या कर रहे हैं, उन सभी देशों को हम एक प्रकार से नकल करके यहाँ पर भी पहन रहे हैं। और वो लोग हमारी साड़ी वगैरह पहन रहे हैं। आप देखिएगा वहाँ की औरतें क्या कर रही हैं, साड़ी पहन रही हैं, राधे कृष्णा का मूवमेंट करें, उछल उछल करके बीड़ा और सितार पे वादन कर रही हैं, नृत्य कर रही हैं, ठीक, कथकली और भरतनाट्यम सीख रही हैं, शास्त्रीय नृत्यों का एक प्रकार से पाठ पढ़ रही हैं, और हम लोग डिस्को, बियर बार और हुक्का बार जा रहे हैं। तो ये तमाम प्रकार की जो है एक प्रकार से उनकी जो बुराइयाँ थी वो लोग त्याग रहे हैं, और उनकी जो बुराइयाँ हैं उनको हम अच्छाई के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। तो आप देखिएगा कि समाज में, देखिएगा समाज की प्रगति का मतलब नहीं कि आप मॉडर्न हो जाओ, एसी लगवा लेने से आप मॉडर्न नहीं हो जाएंगे, या कूलर आपके घर में चल रहा है, फर्श टाइल आपके घर में फिट हो गई, पंखा चल रहा है, शीशा लगवा लिया खिड़की में, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मॉडर्न हो गए हो। आप दो शब्द अंग्रेजी का मिलावटी बोल दिए, इसका मतलब आप विलायती नहीं हो गए हो, आप बहुत बड़े इंग्लैंड वासी नहीं हो गए हो। आपका एक प्रकार सोचिए, आपका नैतिक पतन हो रहा है, आपके मूल्यों का ह्रास हो रहा है, आपके जो सामाजिक मूल्य हैं, सामाजिक मापदंड हैं, जो नैतिक कर्तव्य हैं, उनसे आप वंचित हो रहे हैं, उनसे आप हट रहे हैं और गलत तरीके पर जा रहे हो। आने वाले समय में एक भविष्य ऐसा आएगा जीवन में, देख लीजिएगा, ना मैं कहीं जाऊंगा ना आप कहीं जाएंगे, और ये ना पृथ्वी कहीं पर जाएगी, ना मेरी वीडियोस कहीं पर जाएंगी। और आप देख लेना कि आने वाले कुछ समय में, आने वाले लगभग और लगभग कम से कम 20 से 30 सालों के बाद में आप देखिएगा, इस बात का रियलाइज़ होगा भारतवासियों को कि काश पहले जैसा था वैसा ही होता। और इसी को लेकर के वेदों की और लोटों का नारा भी दिया गया। हालांकि ये चीज़ें अब लंबी हो रही हैं, हमने प्रश्न का उत्तर आपको बता रहा था यहाँ पर, तो देखिएगा। तो सौंदर्य वृद्धि के लिए चौथी बात है, समाज में प्रतिष्ठा पाने के लिए वस्त्रों का प्रयोग होता है। इसके अलावा कार्य क्षमता में वृद्धि होती है वस्त्र पहनने से। आप देखिएगा पानी, उष्मा, ठंडक, इन सभी से रक्षा करता है वस्त्र जो होता है, और आपकी जो कार्य करने की क्षमता होती है उसको बढ़ाने का कार्य करता है वस्त्र। तो वस्त्र इस तमाम प्रकार की चीज़ों के लिए महत्वपूर्ण होता है। तो ये वस्त्रों का महत्व होता है मानव जीवन में। समझ में आ गई बातें, लिख दीजिएगा। तीसरा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, लिनन के विषय में आप क्या जानती हैं? लिनन के विषय में आप क्या जानती हैं? तो लिनन जो होता है एक प्रकार की सन होती है। सन आप लोगों ने जानते हैं सन क्या होता है। पेटुआ गांव वगैरह में पहले देखिएगा, पेटुआ का एक वृक्ष होता था छोटा छोटा, एक जोंधरी जानते हैं, मक्का जानते हैं आप लोग, मकई जानते हैं, मकई, मक्का, जोंधरी, भुट्टा जिसको कहते हैं। तो उसी के बीच बीच में गांव वगैरह में पहले पेटुआ बोया जाता था। पेटुआ आप लोगों को जो गांव वगैरह से होंगे खास करके उनको पता होगा, और ख़ास करके अब तो पेटुआ का प्रचलन ही नहीं रहे, पेटुआ अब बनता ही नहीं। आप देखिएगा बहुत इलाकों में बंद ही हो चुका। हमारे इलाकों में पहले बोया जाता था, हम लोग पेटुआ उटुआ जानते हैं, बोया भी हमने। और उसके क्या होता है, पेटुआ का जो एक प्रकार से जो सुलफुलाई आप लोगों ने देखा होगा, सल्फुलाई देखा है, वो पहले होती डंडा टाइप का होता है, उसको जला करके लोग पहले खाना वगैरह बनता था या अलाव वगैरह जलाने में काम आता था। तो जो पेटुआ होता था उसका वृक्ष होता था, उसके ऊपर एक चादर चढ़ी हुई होती थी, उसका जो छाल होती थी पेटुए की, उस पेटुए की छाल जो होती वही इंपॉर्टेंट थी, इसीलिए पेटुआ बोया जाता था। फिर उसको काट करके क्या करते थे हम लोग, उसको काटते थे, काटने के बाद में उसको लाते थे घर पे, लाने के बाद में क्या करते थे हम उसको जा करके तालाब में उसके बोझ को, जो पेटुआ का बोझ है उसको तालाब में हम दबा देते थे। दबाने के बाद में क्या होता था, वो उसी में पानी में फूलता था, 2 3 4 दिन तक वो फूलता था उसी में। उसके बाद में जो उसकी ऊपरी जो एक प्रकार से परत होती थी थोड़ी थोड़ी दिखाई पड़ने लगती थी। फिर हम क्या करते थे, उस पेटुए के जो है बोझ को बाहर निकालते थे। बाहर निकालने के बाद में क्या करते थे, उसको हम एक प्रकार से उसकी जो खाल है यानी कि उसकी छाल जो होती थी पेटुए की, जो मतलब पतला पतला होता था, यानी लगभग अगर बात करें पेटुए की तो इतना पतला लगभग होता था, इतना पतला, ठीक है, इतना पतला यानी कि लगभग ये इतना साइज का, ठीक है, इस प्रकार से पतले पतले होते थे। आप मान करके चलो जैसे लाठी होती है, लाठी, लाठी देखा आपने, तो लाठी के ही आकार का होता था, ठीक है, लंबा लंबा। तो पेटुए का जो छाल होती थी वो लोग हम एक प्रकार से निकालते थे। छाल निकालने के बाद में क्या करते थे, उसको छाल को क्या करते थे, एक प्रकार से छप्पर वगैरह पर डाल देते थे, वो सूखता था। सूखने के बाद में वही सन होता था, यानी कि उसी साल को हम जो उसका एक चमड़ा हमने निकाला, उसकी जो छाल निकाली उसी को सन कहते थे। तो सन होता था। सन से आप देखिएगा रस्सी वगैरह बनाया जाता था पहले, पगहा वगैरह पशुओं का बनाया जाता था, समझ रहे हैं, इसमें पशुओं को बांधा जाता है, तो वो चीज़ बनती थी, तो उसी को सन कहते हैं। हालांकि इस सन का मतलब होता है कि जो लिनन का वृक्ष या फिर लिनन जिससे बनता है, जो फ्लास्क नाम का पौधा होता है, एक फ्लास्क नाम का पौधा होता है, उसी फ्लास्क का जो तंतु होता था, फ्लास्क नाम के पौधे का जो तंतु होता है, इसी तंतु से जो है इसको निकाला जाता था, इसी तंतु से इसको निकाला। जैसे कि पेटुआ का विधि मैंने बताई, सेम ऐसी प्रक्रिया होती थी, तो इससे सन होती थी। और इसके पौधे की उचित वृद्धि के लिए समशीतोष्ण जलवायु की आवश्यकता होती थी और नमी इस पौधे की वृद्धि में सहायता प्रदान करती थी। इन जितने नमी होगा उतने पौधा बढ़ेगा और पौधे के परिपक्व हो जाने पर इसे जो है जड़ सहित उखाड़ करके पानी में कई दिन तक पड़ा रहने देते थे। और वही प्रक्रिया पूरी, वही पेटुए को ही फ्लाक्स कहते थे एक प्रकार से अंग्रेजी में, या अलग अलग स्थानों पर उसको फ्लाक्स कहते हैं, पेटुए की भांति, या पेटुआ ही होता है पेटुए के प्रकार का ही। अब पेटुआ आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं, लेकिन मैं तो फिर बिल्कुल जानता हूँ, मैंने वो प्रक्रिया भी की है। तालाब में मैंने खूब पेटुआ उटुआ डुबोया है, खूब छाल निकाली उसकी, उससे रस्सी भी बनना है, यानी कि आप बताइए तो मैं रस्सी अच्छा, चाहे जिसकी रस्सी आप चाहे पन्नी की रस्सी बताओ, चाहे आप जो है सन की रस्सी बनाओ, तो वो सब मैं जानता हूँ पूरा बनाना, ठीक है, क्योंकि मैंने देखा है गाँव वगैरह में। और ख़ास करके मैं बहुत एक प्रकार से संस्कृति से जुड़ा हुआ प्राणी रहा हूँ शुरुआत से ही। आप देखिएगा हमारे घर में हर चीज़ आपको जितनी प्राचीन से प्राचीन चीज़ें आपको देखें, जैसे कि हमारे घर में एक शंख है, आपको अगर बता दूं कि बहुत पुराना शंख है, लगभग हो गया होगा एक 500-500 साल पहले का शंख आप देखिएगा, और बहुत पुराना शंख है, और वो हमारे पिताजी के पास है इस समय, ठीक है, बहुत बड़ा है।
तो ये होता था पेटुआ। ओके, तो यही होता था। इसको कई दिनों तक पानी में हम इसको गलाते थे। गलाने के बाद में इसकी जो बाहरी छाल होती है ये गल करके स्वतः ही क्या हो जाती थी, नष्ट हो जाती थी। इसके अंदर जो तंतु होता था उस पर जो है एक प्रकार से पेक्टिन या मोम व अन्य गोदई पदार्थ चिपके रहते थे, जिनको रासायनिक या यांत्रिक विधि क्रिया के द्वारा अलग कर लिया जाता था। तो ये साफ किए हुए तंतु कोमल, चिकने व महंगे होते थे। और लिनन का उत्पादन जो है मुख्य रूप से अमेरिका, हॉलैंड, मध्य एशिया, फ्रांस और उत्तरी आयरलैंड में होता था। तो ये फ्लाक्स पौधे से लिनन वहाँ पर निकाला जाता था। तो एक प्रकार से जिस प्रकार से पेटुआ होता था उसी प्रकार से फ्लाक्स टाइप का भी होता था। तो फ्लाक्स पौधा जो है ये अमेरिका वगैरह में, आयरलैंड में, फ्रांस में, मध्य एशिया में, हॉलैंड में, अमेरिका में होता था। और उसी भांति या हमारे भारत की अगर बात की जाए तो यहाँ पर पेटुआ होता था, लेकिन उससे हम वस्त्र नहीं बनाते थे, उससे हम पगहा वगैरह बनाते थे। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये इस प्रकार समझ में आ गई बातें। अगला प्रश्न देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, रेशम के तंतुओं की विशेषताएं बताइए। रेशम के तंतुओं की विशेषताएं बताइए भैया, रेशम के तंतु की क्या क्या विशेषताएं हैं, फटाफट से बताने का प्रयास करिएगा। रेशम के तंतुओं की कई विशेषताएं, जैसे कि पहला तो होता है रेशम क्या होता है, इसे ताप सहने की एक प्रकार से ठीक ठाक ताप सह लेता है, यानी कि इसके वस्त्र पहनने से, रेशमी वस्त्रों को पहनने से गर्मी लगती है। और आप देखिएगा कि इससे बने वस्त्र शरीर के ताप को बहुत कम बाहर निकलने देते थे, यानी कि आप देखिएगा कि गर्मी के महीने में रेशमी वस्त्र खास करके धारण करो तो ज़्यादा बेटर, ठंडी के महीने में ज़्यादा बेटर रहता था, क्योंकि ये शरीर की जो गर्मी होती है इसको बाहर नहीं निकलने देते, बाहर की गर्मी को भी सोख लेते, इस प्रकार से चीज़ें। दूसरी बात है कि ताप का प्रभाव जो है, गर्म पानी हो, तेज़ धूप हो, अधिक गर्म प्रेस करने से इसके तंतु कमज़ोर हो जाते थे और इसमें ताप सहन करने की शक्ति भी कम हो जाती थी। एक प्रकार से दूसरी विशेषता। तीसरी विशेषता है हवा का प्रभाव इस पर। हवा का प्रभाव कैसा था, गर्म हवा से जो होते हैं, जो रेशम होता है इसके तंतु कमज़ोर हो जाते हैं और रंग जो होता है रेशम का ये हल्का पड़ जाता है और इसका बना सफ़ेद वस्त्र क्या हो जाता है, पीला पड़ जाता है। अगर रेशम का कोई सफ़ेद वस्त्र है उसको आप हवा में रख दोगे तो अधिक समय तक पीला पड़ जाएगा। इसके अलावा चौथा जो इसकी विशेषता है रेशम की, नमी का प्रभाव इस पर क्या पड़ता है भाई, इसके वस्त्रों की अगर बात की जाए, नमी शीघ्र ही नहीं फैलती है इन वस्त्रों में, लगभग 30% नमी यह सोख लेता है जो वस्त्र होता है रेशम का, और गीला अनुभव नहीं होने देता है। तो रेशमी वस्त्र इस प्रकार से उपयोगी और महत्वपूर्ण और विशेषता इसकी ये है। और पांचवा इसकी विशेषता ये है कि अम्ल का प्रभाव इस पर कैसा पड़ता है, तो अम्ल जो होता है, अम्ल डालने में इसमें चमक आ जाती है। अगर इसमें आप देखिए खट्टे चीज़ों जो होते हैं उसको डालेंगे तो इसमें चमक आ जाती थी। और आप देखिएगा कि अम्ल के गाढ़े घोल से रेशम गल जाता है और इसकी चमक भी नष्ट हो जाती है। तो इस प्रकार से क्या होता है कि अम्ल का जो गाढ़ा घोल होता है तो उससे क्या हो जाएगा, ये नष्ट हो जाता है। ज़्यादा अगर गाढ़ा हो जाएगा तो, थोड़ा बहुत अगर रहेगा तो चमकदार होगा। ठीक, तो इस प्रकार से मैंने रेशम के वस्त्र तंतुओं की, रेशम के वस्त्रों की आपको विशेषताएं बताई। आप लोगों ने समझ गए होंगे कि रेशम की ये विशेषताएं। ओके, अच्छा, ऊन की विशेषताएं आपसे पूछेगा, ऊनी वस्त्रों की विशेषताएं पूछे तो क्या बताए। अगला तो ये प्रश्न हो गया। पांचवा प्रश्न कि ऊनी रेशों का वर्गीकरण स्पष्ट कीजिए। वैसे ऊनी रेशों की बात की जाए तो जो ऊन के तंतु होते हैं इनकी विशेषता होती है कि ऊन को बैंड जो है बैड कंडक्टर ऑफ हीट कहा जाता है, यानी कि क्योंकि यह शरीर के ताप को बाहर नहीं जाने देता, इसलिए सर्दी के मौसम और ठंडे प्रदेशों में ऊनी कपड़ों के शरीर से रक्षा की जाती है, ऊनी कपड़े ही पहने जाते हैं। दूसरी बात है कि अधिक तेज इस्त्री करने पर, गर्म पानी से धोने पर इनके ये तंतु जो होते हैं खराब हो जाते हैं और ये तंतु अधिक ताप सहन नहीं कर पाते हैं, यानी कि इसको ईजी से धोया जाता है। ईजी जो है एक प्रकार से धोने के लिए इसके फेमस है, जो स्वेटर वगैरह होते हैं इनके लिए खास करके। इसके अलावा जो ऊन से बने वस्त्र होते हैं, तेज़ धूप में इनका रंग उड़ने लगता है और ऊन को दोबारा रंगना मुश्किल हो जाता है। तो इस प्रकार से ये धूप में काफ़ी अगर ज़्यादा देर रहते तो इसके वस्त्र जो होते हैं, मतलब कि वस्त्र का जो रंग होता है उड़ने लगता है। इसके अलावा ऊन को रगड़ने से क्या होता है, इनके जो ऊपर की रोए होते हैं वो निकल जाते हैं और इनके तंतु भी खराब हो जाते हैं, जो रेशे होते हैं ख़राब हो जाते हैं। और नमी की बात की जाए तो ऊन के तंतुओं की जो विशेषता है वो ये है कि लगभग 30% तक नमी जो होती है ऊनी तंतु अपने अंदर छिपा लेते हैं और महसूस तक नहीं होने देते। ओके, तो ऊन के बारे में और रेशम के बारे में हमने आपको बता दिया। प्रश्न आपसे यहाँ पर ये था, प्रश्न था मेरे प्यारे दोस्तों कि ऊनी रेशों का वर्गीकरण स्पष्ट कीजिए। तो ऊनी रेशे कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि पहला होता है वर्जित ऊन। वर्जित ऊन क्या होता है? वर्जित ऊन जो होता है इसका वर्गीकरण नवीनतम ऊन का होता है, यानी कि ये ऊन का यह नवीनतम वर्गीकरण होता है जो वर्जित ऊन है। और यह ऊन उस वर्ग का ऊन है जिसे पहले किसी रूप में प्रयोग में नहीं लाया जाता था, अर्थात जो पूर्णतः नया रूप मतलब कि नया रहता था, तो ये वर्जित ऊन है। दूसरा ऊन कौन सा होता है? मेमनों का ऊन। मेमनों का ऊन जो होता है ये 8 महीने के मेमने का ऊन जो होता है बहुत ही सूक्ष्म एवं महीन होता है और प्रत्येक रेशे का सिरा नुकीला होता है इन ऊनों का। मेमनों के बालों के ऊन से बने गर्म और वस्त्र अत्यंत मुलायम के होते हैं, ये बात है। और तीसरा जो ऊन होता है इसका नाम है हाग ऊन। हाग ऊन जो होता है यह ऊन 12 से 14 माह की जो आयु के जो भेड़ होते हैं, 12 से 14 महीने जो भेड़ हो जाते हैं उनकी पहली बार जो है उनको काटा जाता है इस ऊन को, और अच्छी किस्म का ये ऊन होता है और इसके रेशे महीन होते हैं, मुलायम होते हैं, प्रतिस्कंदन युक्त होते हैं, इसके अलावा परिपक्व होते हैं और इन रेशों के सिरे भी मेमने के ऊन के समान नुकीले होते हैं। ओके, चौथा जो ऊन होता है वो होता है बिदर ऊन। बिदर ऊन जो होता है भेड़ के शरीर से पहली बार ऊन कट जाने के बाद में जो दूसरी बार आता है उनके शरीर पर ऊन, वो ऊन होता है उसे ही बिदर ऊन कहते हैं। दोबारा ऊन जो मिलता है हमको भेड़ों से वो तो इससे भेड़ की आयु लगभग लगभग 14 महीने से अधिक ही हो जाती है। उस समय जो होता है ये कुछ गंदे हो जाते हैं, तो ये बिदर ऊन कहलाते हैं। पांचवा जो ऊन का प्रकार होता है वो होता है खींचा हुआ ऊन। खींचा हुआ ऊन किसे कहते हैं? तो जिन भेड़ों को मांस के लिए मारा जाता है, जैसे कि मांस के लिए जिन भेड़ों को कटाई हो गई, उनके शरीर पर से जो चूना या फिर बाल निकालने वाले जो रासायनिक विलोमक लगा करके खींच करके उनके जो बाल होते निकाले जाते हैं, तो इस प्रकार के ऊन को हम निम्न वर्ग का ऊन कहते हैं। लेकिन फिर भी ये खींचा हुआ ऊन इसी को कहते हैं, जो कि मांसाहारी लोग जिसको खाने के लिए जो है जिस ऊन मतलब कि भेड़ों का प्रयोग करते हैं, उसके बाद में उसकी जो है उसको जो ऊन को निकाला जाता है वो, ठीक। छठवां ऊन का प्रकार होता है मृत ऊन। यानी दुर्घटना बस अगर मर जाए कोई भेड़ तो मरने के बाद में उस भेड़ को के से जो ऊन निकाला जाता है उसी को मृत ऊन मतलब कि मृत ऊन कहा जाता है। और यह भी निम्न श्रेणी का ऊन ही होता है। ओके। और निम्न वर्ग के जो वस्त्र होते हैं उनके बनाने में ये प्रयोग किया जाता है। और जो सातवां ऊन का प्रकार होता है क्रोटी मतलब सॉरी कोटी ऊन। कोटी ऊन जो होता है मेरे भाई, कोटी ऊन जो होता है विपरीत मौसम और विपरीत परिस्थितियों में पलने वाली जो और अनुकूल आहार के जो अभाव से जो भेड़ों के शरीर के पर बाल जो होते हैं उलझे उलझे टाइप के होते हैं, गंदे होते हैं, खूब सटे सटे होते हैं, यानी कि उनके लिए स्थिति ठीक नहीं होती है, विपरीत स्थिति में पलते हैं कि ठंडी में रहना चाहिए उनको तो गर्म स्थिति में पड़ गए हैं। तो इस प्रकार से क्या होता है कि उनके जो ऊन होते हैं वो क्या हो जाते हैं, ये जो है ऊन कड़ा हो जाता है, रुक्ष हो जाता है, कड़क हो जाता है, और ये निम्न श्रेणी का ऊन माना जाता है। ओके, कोटी ऊन। और जो आठवां ऊन होता है प्रकार ऊन का, वो होता है टेकलाक ऊन। कौन सा ऊन होता है? टेगलाक ऊन। टेगलाक ऊन जो होता है ये टूटे फटे तथा बदरंग हुए जो ऊन होता है ऊन उनको टेगलाक ऊन कहते हैं। ये भी निम्न वर्ग का ऊन माना जाता है। तो ये सब ऊन के प्रकार हैं। कौन कौन से? वर्जित ऊन, मेमनों का ऊन, हाग ऊन, बिदर ऊन, खींचा हुआ ऊन, मृत ऊन, कोटी ऊन और टेगलाक ऊन। ये 8 प्रकार के ऊनी रेशे होते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बातें, आगे समझते हैं। जो है अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अगला प्रश्न देखिएगा, छठवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, डिजाइन का चयन करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? डिजाइन का चयन करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, फटाफट से बताने का प्रयास करिएगा। डिज़ाइन जो है का चयन करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो आप देखिएगा कि वैसे तो बड़े आयु के पुरुषों और महिलाओं के लिए डिजाइनर कपड़े की तुलना में जो बिना डिजाइन के कपड़े होते हैं वो ज़्यादा बेटर लगते हैं, ज़्यादा अच्छे हैं। यानी कि जिनकी एज हो चुकी है कंप्लीट, शादी विवाह हो चुका है, वृद्ध या फिर एक प्रकार से 50 से 40 की उम्र पार कर चुके हैं तो, या 50 के उम्र के ज़्यादा हो चुके हैं, तो वो अगर सादा वस्त्र पहनते हैं तो उनके ऊपर ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन बच्चों के लिए वस्त्र सिलवाने में आप देखिएगा, जब बच्चों के वस्त्र सिलवाइए तो रंग बिरंगे डिजाइन हो तो वो कपड़े प्रयोग किए जाते हैं बच्चों के लिए। किंतु किसी भी आयु में डिजाइनरदार जो कपड़े होते हैं उनका चुनाव करते समय इन सभी बातों का ध्यान रखना चाहिए जो कि बातें मैं बताने जा रहा हूँ। पहली बात ये है कि बड़े बड़े फूल पत्तियों या फिर डिजाइनों के वस्त्र जो है पहनने से व्यक्ति मोटा और छोटा लगने लगता है।
अगर आप ज़्यादा बड़े बड़े फूल बनवाएंगे अपने कपड़ों में, डिज़ाइन बनवाएंगे, तो इससे क्या होता है, व्यक्ति मोटा प्रतीत होता है और नाटा दिखलाई पड़ने लगता है। तो ये एक प्रकार से इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। दूसरी बात, एक ही पोशाक में कई तरह के डिज़ाइनों के वस्त्रों को शामिल करने से पोशाक भद्दी हो जाती है। ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बननी चाहिए कपड़े में, ये भी एक प्रकार से चीज़ होनी चाहिए, ज़्यादा डिज़ाइन ना हो, एक ही पोशाक में कई तरह के डिज़ाइन ना हो, एक ही तरीके के डिज़ाइन हो। तीसरी बात यह है कि डिज़ाइनों के रंग बहुत चटकदार होने से वे पहनने के वस्त्रों में अच्छे नहीं लगते हैं। इसलिए जो है जो ज़्यादा डिज़ाइनदार वस्त्र होते हैं इनको पर्दे, जैसे पर्दा बनाना हुआ या बेड सीट बनानी हुई, तो उनमें जो है आप अधिक डिज़ाइनरदार कपड़े, चमकीले धमकीले कपड़े का प्रयोग करें, डिज़ाइनों का प्रयोग करें, रंग में चटकदार प्रयोग करें डिज़ाइन बनाने में। लेकिन जब पहनने के वस्त्र हो तो उसमें डिज़ाइन ज़्यादा ना हो। ओके, चौथा ये ध्यान देने योग्य बात है कि खड़ी धारी से व्यक्ति पतला और लंबा तथा आड़ी धारी से व्यक्ति मोटा और नाटा दिखाई पड़ने लगता है। यानी अगर खड़ी धारी जो है शर्ट पर या फिर किसी पर बना दी गई तो इससे व्यक्ति लंबा प्रतीत होता है। अगर इसे बेड़ बेड़ धारी यानी इस तरीके से जो है क्षैतिज धारी बन गई वस्त्रों पर, तो इससे क्या होता है, व्यक्ति मोटा और नाटा दिखाई पड़ने लगता है। तो इन सभी बातों को ध्यान रखें। अगर व्यक्ति छोटा है, व्यक्ति अगर छोटा तो लंबी लंबी धारी का एक प्रकार से डिजाइन वाला वस्त्र पहने, उसके लिए बेटर रहेगा। अगर व्यक्ति ज़्यादा लंबा है तो उसको इस तरीके के एक प्रकार से लाइनिंग में पहनना चाहिए। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखें वस्त्र का निर्माण करते समय, डिजाइन का निर्माण करते समय। ओके, ये चीज़ क्लियर है। तो इसीलिए पढ़ाया था ताकि जो है आप मान लेते हैं कि आपको कभी शादी हो और आपका पति छोटा हो या आपका पति आपसे ज़्यादा लंबा हो, तो उसके लिए व्यवस्था कर दीजिए, उनके शर्टों में इस प्रकार से शर्ट खरीदवाइए ताकि जो है उनको पता भी ना चले और आप आसानी से क्या कर दीजिए, आप आसानी से जो है उस प्रकार के वस्त्रों का चयन कर लीजिए। ठीक, ये चीज़ क्लियर हो गई। आगे समझते हैं अगला प्रश्न। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। सातवां नंबर प्रश्न देखिएगा। सातवां नंबर प्रश्न आपके समकक्ष आ चुका है। देखिए प्रश्न है कि शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए। शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया क्या होती है भाई, फटाफट से बताने का प्रयास करिएगा। शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए, बड़ा अच्छा प्रश्न है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम में प्रश्न पूछा सकता है, आप इन प्रश्नों को ध्यान रखिएगा। शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया, तो पहली चीज़ है शक्ति व्यवस्थापन की क्या, इसकी प्रक्रिया कैसी। पहली प्रक्रिया कि हल्के कार्य के बाद में भारी कार्य की योजना बनानी चाहिए। अगर आपको शक्ति व्यवस्थापन मतलब कि शक्ति यानी कि कार्य करने की आपके पास शक्ति नहीं है, या आपको एक प्रकार से अपने पावर का एक प्रकार से सही तरीके से प्रयोग करना है, तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ क्या है, आप पहले क्या करें, आप पहले हल्के कार्य कर लें। हल्के कार्य करने के बाद में फिर धीरे धीरे क्या करें, बड़े बड़े कार्यों को करें। ओके, तो हल्के कार्य के बाद में भारी कार्य की योजना बनानी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, शक्ति व्यवस्थापन में आपको कार्य करने के बाद में विश्राम और मनोरंजन, कार्य, विश्राम और मनोरंजन तीनों को पर्याप्त महत्व दिया जाना चाहिए। आप कार्य करें, कार्य करने के बाद विश्राम करें, विश्राम के बाद आप मनोरंजन भी थोड़ा सा कर लें, फिर कार्य करें, फिर विश्राम करें, फिर मनोरंजन करें। इस प्रकार से चीज़ों का समन्वय करना चाहिए ताकि आपका शक्ति व्यवस्थापित हो, आपका पावर सही तरीके से कार्य करे। तीसरी बात यह है शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया, तीसरी प्रक्रिया होती है कि कार्य योजना में विश्राम को पर्याप्त स्थान दिया जाना चाहिए। अगर आप कोई कार्य कर रहे हैं तो आपको आराम लेने की भी आवश्यकता है, नहीं फिर दिक्कत हो जाएगी। इसके अलावा चौथी प्रक्रिया ये होती है, चौथी बात इसमें ध्यान देने योग्य बात यह है कि जो है कार्यकर्ता जो है यानी कार्य करने वाला जो है उसकी शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दशाओं का ध्यान रख करके योजना बनाई जानी चाहिए कि योजना जब भी आप बनाएं, चाहे पारिवारिक प्रबंध करना हो, मतलब कि एक प्रकार से जो पारिवारिक नियंत्रण करना हुआ या परिवार का कोई प्रबंध करना हुआ, पारिवारिक बजट तैयार करना हुआ, तो आप देखें कि जो है व्यक्ति की शारीरिक और मनोवैज्ञानिक जो योग्यता है उसकी दशा कैसी है, उस हिसाब से उसको कार्य दें ताकि वो अच्छे तरीके से कार्य कर पाए। पांचवी चीज़ ये है कि जो है कार्य योजना कार्यकर्ता के समक्ष स्पष्ट होनी चाहिए कि हमको करना क्या है, पूरी योजना उसको बता देनी चाहिए और उसमें किसी प्रकार का भ्रम नहीं होना चाहिए ताकि उसके अंदर कोई प्रकार की जो ग्लानि या फिर एक प्रकार से मन में जो भाव रह जाए, यानी कुछ बचे ना, सारी चीज़ों को बता दें कि हाँ इस प्रकार की आयोजन है, इस प्रकार का ये काम आपको करना है। ओके, छठवीं बात यह है कि कार्य योजना किसी लक्ष्य के संदर्भ में बनाई जानी चाहिए कि आगे हमको कुछ करना है, इसीलिए उस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हमको ये कार्य करना पड़ेगा, तो इसलिए कार्य योजना बनानी चाहिए। और कार्यकर्ता को कार्य की पूर्णता पर संतोष और अनुभव भी होना चाहिए ताकि वो अपने एक प्रकार से संतोषजनक तरीके से अपने मनो कौशल का, अपने मनोबुद्धि का प्रयोग करके उस कार्य को अच्छे तरीके से संपन्न करे। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गई। तो शक्ति व्यवस्थापन की प्रक्रिया ये होती है। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, कार्य सरलीकरण क्या है, कार्य सरलीकरण को परिभाषित कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा प्रश्न है। प्रश्न क्या है? प्रश्न है कि कार्य सरलीकरण क्या है, कार्य सरलीकरण को क्या करिए भैया, कार्य सरलीकरण को परिभाषित करिए। आपके प्रश्न पूछा गया एग्जाम्स में, तो आप कैसे लिखेंगे इसको, कैसे लिखेंगे, तो इसको लिखिएगा फ्रेंड्स, जैसे कि कार्य सरलीकरण की परिभाषा को देते हुए, जैसे कोई कार्य है तो उस कार्य को सरल ढंग से करना, यानी आप देखेंगे कि कार्य की किसी भी कार्य को करने की सबसे सरल से सरल विधि का प्रयोग करना ही कार्य सरलीकरण होता है। ठीक, ग्रास और करंडल महोदय कहते हैं इसी बात को लेकर के कार्य सरलीकरण की परिभाषा को देते हुए कि कार्य सरलीकरण में समय तथा शक्ति दोनों को एक व्यवस्थापन के रूप में मिश्रित कर दिया जाता है और कार्य सरलीकरण का तात्पर्य निर्धारित समय एवं शक्ति की मात्रा में, निर्धारित समय यानी कितने समय में हमको करना है, कितनी शक्ति हमारे पास है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख करके अधिक कार्य संपादित करना अथवा कार्य की निश्चित मात्रा को संपन्न करने के लिए समय या शक्ति या दोनों की मात्राओं को कम करने का प्रयास करना होता है। यानी आपको कोई टास्क दिया गया, कोई कार्य दिया गया कि आपको 8 दिन तक 1 लीटर तेल से काम चलाना है, तो आप क्या करें, आप 10 दिन तक ऐसा करें कि आप अपने हिसाब से योजना बनाएं कि हम 10 दिन तक ये इस कार्य चलाएंगे और कार्य को सरलीकरण तरीके से कम समय में ज़्यादा कार्य करके और ज़्यादा बचत करेंगे। यानी कि कम से कम वस्तुओं का प्रयोग करके, कम से कम समय का प्रयोग करके अधिक से अधिक बेटर वस्तुओं का निर्माण करें, अधिक से अधिक बचत करें। ओके, ये चीज़ होती है कार्य सरलीकरण। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कार्य सरलीकरण की परिभाषा को देते हुए एक विद्वान आते हैं निखिल और डार्सी। निखिल और डार्सी दोनों ने मिलकर के संयुक्त रूप से परिभाषा दी, कहा कि कार्य सरलीकरण का आशय कार्य करने की सबसे आसान, सरल तथा शीघ्र विधि की सचेतनापूर्ण या फिर सचेततापूर्ण खोज करना होता है कि किसी कार्य की सबसे सरल विधि क्या होती है। जैसे मान लेते हैं कि आपको खाना बनाना है, तो खाना बनाने में सबसे सरल विधि कौन सी हो सकती है, उस विधि का प्रयोग करके आप खाना बनाएं। सबसे सरल विधि, और सरल विधि के अलावा ये ना हो कि आप सरल विधि के जल्दी जल्दी जो है आप प्याज डालें, नहीं प्याज डालना था जो है कढ़ाई में आपने डाल दिया, चूल्हे में उसको, ऐसा नहीं है। इसका मतलब ये है कि बेटर चीज़ बने, यानी कि आप जो अगर कोई भी रेसिपी बना रही, कोई भी ऐसे सब्जी बना रही हैं तो वो अच्छी बने और कम से कम समय में बने, कम से कम साधनों का प्रयोग करके बने और अच्छी बने। इस प्रकार की क्वालिटी को ही कार्य सरलीकरण कहते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, ताकि आपकी शक्ति की भी बचत हो, आपके समय की भी बचत हो और आपके पैसे की भी बचत हो। ओके, इन सभी चीज़ों को कार्य सरलीकरण कहते हैं। यही नहीं, कार्य सरलीकरण की परिभाषा को देते हुए, कार्य सरलीकरण की परिभाषा को देते हुए राजमहल पी देवदास कहते हैं, क्या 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 कहते हैं, कहते हैं कि जो है उस तकनीक को या फिर तकनीक को कार्य मतलब उस तकनीक को ये कार्य कहता है, मतलब कि ये कि कार्य को कम समय में, किसी भी कार्य को तकनीकी का प्रयोग करके या फिर किसी चीज़ का प्रयोग करके किसी कार्य को कम मात्रा में समय तथा शक्ति के उपयोग द्वारा करने की जो टेक्निक होती है उसी को कार्य सरलीकरण कहते हैं। तो कार्य को कम समय में, कम मात्रा में, आप देखें कम शक्ति का उपयोग करके और जो है एक प्रकार से विविध तरीके से अच्छे तरीके से प्रस्तुत करना ही कार्य सरलीकरण कहलाता है। तो कार्य सरलीकरण की परिभाषा मैंने आपको अच्छे तरीके से दे दी। ओके, क्लियर हो गई बातें, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। आगे समझते हैं। नौवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है और ये सब प्रश्न एग्जाम में आपके छपने वाले हैं, तो आप बिल्कुल भी इसको हल्के में मत लीजिएगा। आप पढ़िए, विश्वास मान करके चलिए। अगर आप लोगों ने shukla study point का विश्वास किया है तो आपके विश्वास पर हमेशा से खरा उतरा हुआ हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप अपने सीनियर से पूछ सकते हो या आप फर्स्ट ईयर सेमेस्टर में आप लोगों ने देखा होगा आपको कितने अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किया गया और आपकी यूनिवर्सिटी में सारे के सारे प्रश्न आए हुए होंगे। और सेकंड सेमेस्टर में और विधिवत तैयारी के लिए मैं हाजिर हूँ आप लोगों के समक्ष और अच्छे तरीके से आपको पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है कि गृह प्रबंध के महत्व की संक्षिप्त विवेचना कीजिए, बताएं। गृह प्रबंध की संक्षिप्त विवेचना करने को लेकर के आपसे प्रश्न पूछ रहा है, तो कैसे करेंगे इसको? गृह प्रबंध के महत्व की संक्षिप्त विवेचना, तो आप देखेंगे, लिखिएगा इसमें क्या लिखना है, लिखेंगे गृह प्रबंध जो होता है खास करके ये गृह प्रबंध का महत्व परिवार के सभी सदस्यों के लिए होता है। ऐसा नहीं कि केवल गृहिणी जो होती है वही गृह प्रबंध के बारे में जाने, या जो खाना बनाने वाली स्त्री है वही इसके बारे में जाने, जो पुरुष है उसको भी जानना परम आवश्यक है, जो अन्य सदस्य घर के हैं उनको लिए भी परम आवश्यक गृह प्रबंध को जानना। यदि किसी परिवार में गृह प्रबंध नहीं है तो समुचित आय होते हुए भी परिवार के सदस्यों की आवश्यकताओं की समुचित पूर्ति नहीं हो पाती है। उनके यहाँ पैसे मान लेते बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन उन पैसों का बजट नहीं तैयार किया गया कि कितने पैसे में किस तरीके से हमको व्यय करना है, कितना बचाना है और कैसे किस प्रकार से किनको किस क्षेत्र में कितने पैसे खर्च करने हैं। जब तक पारिवारिक बजट नहीं फिट होता है किसी परिवार में, तब तक वो परिवार सही तरीके से नहीं चल पाता है और अधिक से अधिक अधिक पैसे कमा करके सारे पैसे डूब जाते हैं, सारे पैसे जो है खर्च हो जाते हैं और आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं हो पाती है। तो इसीलिए आप देखिएगा कि आवश्यकताओं में असंतुलन उत्पन्न हो जाता है इसी कारणों से, और आय व्यय का संतुलन बिगड़ जाता है। यदि गृह प्रबंध समुचित रूप से लागू नहीं किया जाए, समुचित नहीं किया जाता किसी घर में, तो पारिवारिक व्यवस्था बिगड़ जाती है, अनुशासन भंग हो जाता है। इससे परिवार के विभिन्न सदस्यों के बीच आपसी संबंध सहयोगात्मक ना रह करके टकराव होने लगते हैं, आपस में विचार लड़ने लगते हैं, लोग झगड़ा करने लगते हैं। तो इससे स्पष्ट है कि पारिवारिक संगठन, आवश्यकताओं की पूर्ति तथा परिवार की उन्नति और परिवार का विकास तभी हो सकता है जब उस परिवार के सदस्य गृह प्रबंध के बारे में जानते हों, और जिस परिवार के सदस्य गृह प्रबंध के बारे में जानते हैं उसके घर में झगड़ा नहीं होगा। ये मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ। अगर सभी व्यक्ति गृह प्रबंध के बारे में जानते हैं, सभी एक दूसरे के स्थान पर, यानी झगड़ा एक ही बात से नहीं होता है। आप लोग ध्यान से सुनिएगा, झगड़ा आपके घर में अगर होता है या किसी से आप होता है, सबसे पहली बात आप अपने आप को उस व्यक्ति के स्थान पर रख करके देखो जो कि गुस्से में आपको कुछ बोल रहा है। वो आपको गुस्से में कुछ बोले, आप सुन लो, बाद में उसका गुस्सा खुद ही उतर जाएगा और बा करके आपसे बोलेगा कि हमने गलती करी आपसे ऐसा बोल करके। आप सोचो कि उसके मन में कुछ ना कुछ भड़ास होगी जो कि उसके अंदर चल रही है और वही वही गुस्से के रूप में निकाल रहा है बाहर। तो ये चीज़ होती है, ठीक है। तो गृह प्रबंध का महत्व इसलिए है, और गृह प्रबंध का महत्व परिवार के सभी सदस्यों के लिए होता है, परंतु इसका सर्वाधिक महत्व गृहिणियों के लिए आवश्यक माना जाता है, क्योंकि हमारे समाज में परंपरा के अनुसार बात की जाए तो अधिकांश महिलाएं घर पर रहती हैं और गृह प्रबंध और व्यवस्था का दायित्व महिलाओं का ही समझा जाता है। पुरुषों का मुख्य कार्य होता है धन उपार्जन करना, यानी पैसे कमाना। पुरुष पैसा कमा करके नौकरी करके पैसा लाते हैं और धन का सही उपयोग करना, उससे परिवार की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करना, ये सारा का सारा दायित्व तो महिलाओं के ऊपर होता है। इसीलिए आप देखते हैं कि घर में जब पुरुष कमा करके पैसे लाता है तो अपनी पत्नी को देता है, और वो पत्नी ही जो है फिर बाद में पुरुष को देती है कि हाँ यहाँ यहाँ खर्च करना, ये लो पैसे, और वो जा करके मांगता है कि पैसे हमारे दे दो, तो वो पत्नी देती है पैसे कि लो इतने पैसे ये लो, यहाँ पर ये खर्च कर दीजिएगा, यहाँ पर ये ही खास करके जब हिंदू संस्कार जो होता है उसमें एक शादी संस्कार होता है, विवाह संस्कार होता है। विवाह संस्कार में जो संस्कार में आप देखिएगा सप्तपदी का श्लोक लास्ट में पंडित जी लोग सुनाते हैं, तो उसमें ये चीज़ बताई जाती है कि अब धन में जो होता है उसमें आधा भाग पत्नी का होता है। अगर पति 100 रुपया कमा रहा तो 50 रुपया उसमें से पत्नी का है, 50 रुपया उस व्यक्ति का है, और उस 50 रुपये में उसके माता पिता का भी भाग है। ये बात ध्यान रखिएगा। अब चूंकि पत्नी के ऊपर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पत्नी किसके ऊपर आई है, पत्नी अपने पति के लिए आई है, अपने पति के लिए आई है, तो अपने पति से ही पैसे मांगेगी। तो पति का ये धर्म होना चाहिए कि अगर 100 रुपये कमा रहा है तो 50 रुपये अपनी पत्नी के लिए बचा करके रखे, यानी कि पत्नी और उसके जो बच्चे हैं उसके लिए उपयोग में करे, और 50 रुपये जो है वो अपने उपयोग करे और चाहे अपने सगे संबंधियों को दे, ताकि जो है जो स्त्री होगी वो अपने सगे संबंधियों को देने नहीं जा रही है, वो आप यानी आप उसके सगे संबंधी हो, आपका लड़का है तो आप अपने ही लड़के का जो एक प्रकार संडल, जूता, चप्पल, कापी, किताब, पेंसिल ये सब खरीदने में 50 रुपये आपका ये लग जाएगा। तो इस प्रकार से कहने का मतलब मेरी ये है कि अर्धांगिनी का सेम सा सीधा सा मतलब होता है जितना आपका है उसमें से आधा आपकी पत्नी का है और जो आधा बचता है उसमें अपनी माँ वो आपके माता पिता का है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। जिस दिन आप लोगों ने ये समझ लिया उसी दिन घर में क्लेश, द्वेष, ईर्ष्या की भावना, छल कपट सब समाप्त हो जाएगा। और इस प्रकार से गृह प्रबंध जो होता है प्रत्येक परिवार को उज्जवल बनाता है, अच्छा बनाता है। और एक प्रकार से और भारतीय परिवार में जो संयुक्त परिवार का विघटन आजकल हो रहा है उसका मुख्य कारण होता है गृह प्रबंध का जानकारी नहीं होती है और ईर्ष्या द्वेष फैलता जाता है और लोग घरों को तोड़ रहे हैं। ओके, अब आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा ये दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्न हैं, इनको देखिएगा। खंडसा से दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे और 2 प्रश्न में से केवल करने हैं, 5 प्रश्न दिए होते हैं और 500 शब्दों में इन प्रश्नों के उत्तर को आपको लिखना होता है। आइए इन प्रश्नों को देखते हैं। हालांकि इन प्रश्नों के उत्तर को मैं यहाँ पर बता नहीं पाऊंगा चूँकि क्या है कि वीडियो बड़ा लंबा हो रहा जा रहा है, इसलिए आप करेंगे क्या, इसीलिए आपको करना क्या है कि आप जो है आगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें और भी चीज़ों को बताऊंगा ताकि अच्छा ये जरूरी नहीं कि दीर्घ उत्तरीय टाइप के जो प्रश्न हैं या जो लघु उत्तरीय में बताए वो दीर्घ उत्तरीय में नहीं आ सकते, दीर्घ उत्तरीय में भी वो प्रश्न आ सकते हैं, तो आप विस्तार से उन चीज़ों को लिख देंगे तो आपका हो जाएगा, यानी कि बहुत ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी।
जानकारी मिली कि नहीं मिली 100% बताना। क्या आपको मेरे द्वारा बताया गया जो ये मॉडल पेपर है अच्छा लग रहा है, आपके समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें, बताएं कि आपके कितना समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो बताइए, मैं और मॉडल पेपर आपको देने का प्रयास करूं ताकि आप अपने एग्जाम में एकदम से 100% करके आओ और एक भी प्रश्न आपका ना छूटे। आपको किताब और इधर उधर कहीं पर कुछ पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े, आप केवल वीडियो देख करके ही चले जाएंगे तो आपका हो जाएगा और आसानी से सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। और इसी प्रकार से लिखिएगा। ओके, चले पहला प्रश्न है आपका कि वस्त्र तंतु क्या है, स्रोतों के आधार पर इसका वर्गीकरण कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वस्त्र तंतु यानी कि जो वस्त्र बनने वाले जो रेशे होते हैं वो क्या होते हैं, यानी कि किन किन स्रोतों के आधार पर वस्त्रों का यानी कि जो तंतु होते हैं इनका निर्माण होता है। अगला प्रश्न देखिएगा, धागा निर्माण प्रक्रिया के विभिन्न चरणों का संक्षेप में उल्लेख कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में जरूर आएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, परिधान के चुनाव को कैसे प्रभावित करने वाले, मतलब कि प्रभाव परिधान जो होता है यानी जो टेक्सटाइल होता है उसके चुनाव को प्रभावित करने वाले जो तत्व होते हैं उसका वर्णन कीजिए। यानी जो है टेक्सटाइल करते समय हमको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इन सभी बातों को यहाँ पर प्रश्न में लिखना है उत्तर में। अगला प्रश्न गृह प्रबंध का अर्थ, यानी सबसे पहले आपको गृह प्रबंध का अर्थ बताना है, उसके अंदर गृह प्रबंध की विभिन्न परिभाषाओं को यहाँ पर आपको देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से गृह प्रबंध के बारे में प्रश्न हो गया। वहीं अगला प्रश्न 14वां नंबर प्रश्न आपके समक्ष 14 नंबर प्रश्न है। क्या प्रश्न है कि घर में प्रयोग किए जाने वाले निम्न उपकरणों का रख रखाव एवं प्रयोग का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जैसे कुकर का प्रयोग कैसे करते हैं, सोलर कुकर का प्रयोग कैसे करते हैं, मिक्सर या फिर ग्राइंडर का प्रयोग कैसे करते हैं, रेफ्रिजरेटर का प्रयोग कैसे करते हैं, वैक्यूम क्लीनर का प्रयोग कैसे करते हैं, इन सभी को लेकर के आपको यहाँ पर कुछ कुछ शब्दों में बता देना है। ओके, यहाँ पर देखिएगा, इनको कुछ कुछ शब्दों में आपको इन सभी को हेडिंग डाल करके इनके बारे में बता देना है, इनके उपयोग के बारे में बता देना है। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गई। बाकी आप वीडियोस देख लीजिएगा, मैंने बताया था प्राचीन इतिहास का देख लीजिएगा, पढ़ा हुआ है, मनोविज्ञान का, मध्यकालीन इतिहास का, कार्यालय यानी कि हिंदी साहित्य का, समाजशास्त्र का, ठीक है, ये वीडियो तो छोड़िएगा मत, बहुत महत्वपूर्ण है। ओके, इसके अलावा भूगोल का हो गया, राजनीति शास्त्र का हो गया, इन सभी का लिखित टाइप का मॉडल पेपर अवेलेबल है, आप इन सभी को देख सकते हो और अपने ज्ञान को बढ़ा सकते हो। ओके, चलें फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। ओके, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। home science का ये मॉडल पेपर था जो कि मैंने आपको विस्तार से समझाया, सारी बातें आपकी क्लियर हुई होगी और इसमें हमने इस वीडियो के माध्यम से ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों की छात्र छात्राएँ महत्वपूर्ण एक प्रकार से तरीके से प्रश्नों को जान सके। इसके लिए आप सभी का क्या राय है आप बताने के प्रयास करें। धन्यवाद आप सभी का।